वोट इस इंप्रेशं ए इंटरुमिट्वर्ट बाइट पे बना आप बनाते हो इपनी अप्रण के प्रेंटो किक्रिब्स एपाइड करके आप कैसा इंटर्न पाइट तो क्या fusion करती है कि görd sings सी कंफिर्ट करते हो कैश से इंटराइंट करते हो कि पब्लिकेशन आप कस थाइब का कंटेंट करते हो कि सिट्रूट करते हो इंटरनेट पर in other words सब्सक्राइब कई पोगे आप बदों कीज़ है एक डेता का लोगों से इंटरेट करते हो आपके इंटरेट करते हो आप कैसे कमेंट करते हो राइट जो आप इंटरनेट पर क्या करें छोड़ रहे हो मतलब इंटरनेट को प्रोवाइड करें कैसे इंटरेशली आप जानते हो कि आप क्या इंटरनेट पर अप्लोड करें और अन फीर्मेशन आपकी ब्राउजिंग हीस्ति च्या हो हुरी है इस इस पर शारी है पre डिफेंड लाट़्साइट्स पे जाकर्ट हो हुरी है यो लीप ब्याइंट ये सारा का सारा इंप्रेशन टेंट कब आप internet को प्रोवाइट करते हो जब आप internet पे surfing करते हो data information information search करते हो या कोई भी activity करते हो fine now we have type of digital footprint okay so there there are two main classification of digital footprints digital footprint दो types के होते है active and passive first we have active digital footprint and active digital footprint can be defined as the intentional data trail that an individual leaves behind intentionally active data data footprint क्या होता है वो data जो एक individual एक particular individual intentionally internet पर प्रोवाइट करता है okay like facebook twitter and blog post जो आप क्या करते हो facebook पे twitter पे या blog जो जो भी आपके blogs होते हैं वहां पर पोस्ट करते हो right तो यह data क्या है आप इंटेंशली प्रोवाइड करें हो fine social network connections आप अपने social जो आपकी sites होते हैं उन पर जो भी content upload करते हो right image and videos upload आप image and videos जो upload करते हो emails आप जो emails send करते हो phone calls करते हो chats करते हो तो यह सारा क्या है यह data आप खुद प्रोवाइड करें हो okay right तो यह such type of data is called active digital footprint the data जिसके बारे में आप aware हो कि yes I am doing this okay I am providing this particular data to the internet मैं अपने जैसे आप facebook account होते हैं आपका तो आप क्या करते हो आप सोर्स समझ के उस पर videos upload करते हो images upload करते हो यहां पर क्या है यह आप अपना data खुद प्रोवाइड करें आप अपना डिजिटल footprint खुद प्रेट करें तो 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 तुस तच टाइप आप डिजिटल footprint is called as active digital footprint fine okay second is passive digital footprint passive digital footprint क्या होता है पैसे footprint is defined as the unintentional traces that an individual creates on the internet unknowingly वो डेटा जो क्या होता है जब कोई भी person internet पे कोई भी activity करता है तो उसके नॉलिज के बिना वो डेटा क्या होता different websites क्या करती है steel कर लेती है steel means why I am using the word steel because क्या होता जब आप कोई भी website पे information search करते हो तो आपकी browsing history क्या होती है sometimes आपकी browsing history वो particular website cookies की help से record कर लेती है कि आप किस टाइप की activities कर रहे हो यहां पर आपको पता नहीं है कि आपकी browsing history को क्या किया जा रहा है record किया जा रहा है okay you are not aware of this तो यहां पर क्या है unintentionally आप data provide करें आप you are unaware of that आपको नहीं पता है कि जो भी आप यहां प्राउस करें उसका पर्टिक्लर रिकॉर्ड कहीं पर जाके स्टोर हो रहा है तो इन डैट केस इट बिकम्स पैसिव डिजिटल फूट्प्रिंट मीन्स आपका डेटा रिकॉर्ड तो रहा है यह भी सब्सकतंर उसका यह फूर्स को था रिज़न सुझेट पर है वह carve catu कि आपने के इंपकोर्मेशन नहीं नहीं बताई आप आपने एंड्रहपन प्राइब दोभच इल्प आप अप नहीं बताए आप्रवशाइं वहें July अब क्या होता है जब भी आप कुछ एप्स होती हैं जहां पर प्रोड़क्स को सच करते हो कि आपको किस टैप का प्रोड़क्स चाहिए आप कौन सी एक्टिविटीज करते हो और वैसे ही आपके पास क्या आते हैं अगर है जयसे आपने एक जयसे क्या आते हैं आप यूटूब पे सर्च करते हो वैसे ही वीडियोज आपके पास और विडियो सोटंगे करते हैं इंटरनेट को बहुत सारे वेज हैं इसमें से हम कुछ यहां पर एक्स्टिंग करेंगे पोस्टिंग ऑन फेस्बुक इंस्टाग्राम स्नैप्चेट ट्वीटर और शोशल मीडिया प्रेटफॉर्म्स तो यह क्या है एक्टिव डिजिटल फुट्पिंट है जहां पर पुछ पोस्ट करते हो फेस्बुक पर इंस्टाग्राम पर स्नैप्चेट पर तो यू अप्रोवाइडिंग दिजिटल फुट्पिर्ट टियर राइट फिलिंग आउट ओंलान फॉर्मस फिल करते हो जहां अपने सारे इंफॉर्मेशन पर्वाइड करते हो सच अश्च में आप से क्या करते है आप ठीक करते हैं यहां पर शारे कर हो एमेल यह एक सेनले fail में में आपरе कि रहरा हैं रहाक में बहुत पते हैं कि इस रही है मैं तो आप शुचत कि भूल नगिज देवाइग करें। कुद लोग उनता है। क्व दार रहे क्लिक लजार राउन है। तो क्या होता है वो पर्टिकुलर वेक्साइट की कुटी समाय सिस्टम पर स्टॉल हो जाती है और वो सारा हमारा ब्राउजिंग रिकॉर्ड अपनी वेक्साइट को प्रॉवाइड करता रहते हैं इस पर थोड़ा रहना चाहिए कि जहांपे कुटी वहां पर ओके नहीं करना चाहिए it is not harmful but sometimes ऐसा भी हो सकता है कि आपकी personal information भी क्या हो जाए share हो जाए now we have tips to manage your digital footprints आप अपने digital footprints को कैसे manage कर सकते हो right treat your password like your toothbrush don't share it with anyone and change it often okay तो आपको अपने password को बहुत secure रखना चाहिए उसको किसी के साथ आपी share नहीं करना चाहिए और अपने password को time to time change करते रहना चाहिए fine always remember to log off when you have finished with an online service जब भी आप अपने कोई भी online service यूज कर रहे हो आपने अपना account open किया हूँ है तो हमेशा अपने account को क्या करना चाहिए लॉग आउट करना चाहिए fine जिससे आपका account close हो जाहिए okay use your own digital footprint to remember your favorite websites like the history button and bookmarks आप अपने खुके डिटल footprint बना सकते हो कैसे जो भी website आपको पसंद हो okay उनको history button पर क्लिक करके या फिर उनको bookmark उनका bookmark create करके fine remember that most of the website you visit will make a note of your visit and may also track the website you visit before and after their website तो हमेशे याद रखो जो भी आप activity करें जैसे आप किसी website को विजिट करें तो यहां पर रिकॉर्ड होगा आपकी activity पूरी record होगी कि आपने इस particular website पर विजिट किया और क्या-क्या वहां पर information search की fine और वह website यह भी search कर सकते है कि आपने उस website से पहले कौनसी website को विजिट किया और उसके बाद आपने कौनसी website को विजिट किया fine let an adult know if anything you read or see makes you feel worried और upset अगर आपके पास कोई ऐसा comment आता या कोई ऐसा data आता जो आपको वरिट कर जो आपको upset करता है तो इसकी information हमेशा अपने घर में अपने से बड़े जो भी आपके पेरेंट्स हैं उनको देनी चाहिए I think you have heard about etiquette etiquette क्या होता है जो manners होते हैं जो manners हम follow करते हैं in our day to day life okay उसको हम बोलते हैं etiquette okay तो यहां पर netiquette है net plus etiquette right netiquette short for internet etiquette internet etiquette और network etiquette right are guidelines for courteous communication in the online environment okay to netiquette क्या है netiquette वह etiquette है जो आप internet पे follow करते हो जो आप network पे follow करते हो right in order to have a courteous courteous means polite respectful respectful communication करने के लिए एक polite communication करने के लिए internet पे जो guidelines आप follow करते हो जो rules आप follow करते हो उसको बोलते है netiquette right जैसे हमाई day to day life में हम लोग क्या करते है etiquette follow करते है right good manners follow करते हैं वैसे ही internet communication करने के लिए जो आप good manners use करते हो okay उसको क्या बोलते है internet netiquette okay और यह किसकी short form है internet etiquette okay या फिर network etiquette right now netiquette includes rules that provide guidance for appropriate social interaction and technical performance online okay तो यह क्या ही कुछ rules है जो आपको follow करते हैं करने होते हैं जब आप क्या करते हो socially interaction करते हो technical technically work करें online जो भी rules आप follow करते हो किसके अंदर किसके अंदर आते है netiquette के अंदर आते हैं right this simply means the use of good manners in online communication such as email forums blogs and social networking sites तो यह क्या कह रहा है netiquette वो rules है वो good manners है जो आप follow करते हो जब आप online communication करते हो जैसे आप email send कर रहे हो आप blog writing कर रहे हो आप social interaction कर रहे हो right okay much like traditional etiquette which provide rules of conduct in social situation the purpose of the netiquette is to help construct and maintain a pleasant comfortable and efficient environment for online communication तो netiquette का purpose क्या होता है एक respectful communication हो एक polite environment create हो जब आप क्या करे हो आप online interaction करे हो जब आप एक online communication करें okay as well as to avoid placing strain on the system and generating generating conflict among users जिससे क्या हो किसी भी जो भी person online work कर रहे है उनके उनके उपर कोई strain ना है कोई दवाब ना है ओके और एक peaceful environment बना रहे है कोई भी conflict पैदा ना हो कोई भी conflict ना हो आपस में जो लोग क्या करें online work करें एक उसे से online interact करें fine तो neticates क्या है वो rules है वो manners है जो आप कभ यूज करते हो जब आप internet पर work कर रहे हो राइट या internet पर interaction कर रहे हो okay now while there is no official list of neticates rules or guidelines the journal idea is to respect others online तो यह क्या कहा जा रहा है कि ऐसी कोई list हमारे पास नहीं है कोई हमारे पास guidelines की list नहीं है rules की list नहीं है कि यह यह आपको follow करना है लेकिन neticates का एक जर्नल आइडिया क्या है एक दूसरे की respect करना online जब आप online interact कर रहे हो तो आप दूसरे users की क्या करें respect करें below are 10 examples of rules to follow for good neticates okay तो यहां पर आपको 10 examples दिये जा रहे है कुछ rules के जो आपको क्या करने चाहिए follow करने चाहिए जो क्या है for good neticates जो आपके neticates दिखाएंगे आपके network etiquates show करेंगे right first one avoid posting inflammatory or offensive comments online कभी भी ऐसे comments online offensive comments online नहीं करने चाहिए जो किसी को hurt करें या जो कुछ गलत situation को create करें okay okay now the second one respect others privacy by not sharing personal information photos or videos that another person may not want published online ऐसा कभी नहीं करना चाहिए कि आप किसी और की person information या किसी और की photos videos को online share करते okay जब आप दूसा person ऐसा नहीं चाहता है okay तो आपको क्या करना चाहिए दूसरों की privacy को respect करना चाहिए right किसी की भी personal information online share नहीं करनी चाहिए right never spam others by sending large amount of unsolicited email कभी भी नहीं करना चाहिए कि आप बहुत सारे useless emails send करें okay दूसरे ाइडी पर okay तो आपको हमेशा इसका ध्यान रखना चाहिए fine show good sportsmanship when playing online games whether you win or loss okay कभी बच्चे क्या करते है online game खेलते हैं तो अगर उनका loss होते है तो क्या करते है आपको क्या करना चाहिए एक sportsmanship एक feeling होनी चाहिए आपके अंदर अगर आप win भी करते हैं तब भी और अगर आप loss करते हैं तब भी राइट online games केलते time right don't troll people in web forums or website comments by repeatedly nagging or annoying them बार बार किसी को troll नहीं करना चाहिए useless comments नहीं करने चाहिए right okay don't try to annoy the people right okay okay stick to the topic when posting in online forums online forums क्या होता है websites होते हैं जहां पे आप questions भी type कर सकते हैं आप answers भी type कर सकते हैं तो अगर आप online forums पे work कर रहें तो वहां पे आपको क्या करना चाहिए जो topic है उस particular topic पर ही आपको post करना चाहिए useless information या useless questions वहां पे post नहीं करने चाहिए okay और when commenting on photos or videos such as YouTube or Facebook comments और हमेशा यह ध्यान अखना चाहिए जब आप comment करें photos पे videos पे तो useless comments नहीं होने चाहिए right don't swear or use offensive language कभी भी आपको swear नहीं करना चाहिए right आपको कसम नहीं खाने चाहिए online के I swear on God I swear on my mother no not at all right और use offensive और कभी भी offensive language का use नहीं करना चाहिए okay जब आप online work करें या online if you are using something right avoid replying to negative comments with more negative comments instead break the cycle with a positive post okay sometimes what happens आप एक negative comment करते है किसी particular post पे let us take an example of video on YouTube आप उस पे कुछ negative comment करते हो करते हो तो आपको क्या होता है उसे जदा negative comment मिल जाता है then you again reply back so instead of doing that stop that okay either stop giving the comment or break the cycle by giving a positive comment right okay now next one if someone ask a question and you know the answer offer the help अगर आपको online कोई question कूछता है कोई help मांगता है and you know it okay so what you should do you should give the answer right thank others who help you online और आपको कोई online help करता है तो आपको उसका thanks करना चाहिए okay तो यहां पे हमने कुछ rules का discussion कुछ rules discuss किये okay which comes under net tickets okay network जो किसके under आते है network etiquette के अंदर आते हैं right okay basically है क्या data protection है कि आप अपना data personal information कब कैसे और कितना share करना चाहते हो online okay तो here we have this data protection generally means the ability of a person to determine for themselves when how and to what extent personal information about them is shared with or communicated to others okay तो data protection क्या है यह एक person की ability है यह decide करने की के उसको कितना अपना अपनी personal information share करनी है okay किस time पर और कितने लोगों के साथ उसको अपनी personal information share करनी है right this personal information can be one's name location contact information or online or real world behavior तो यह personal information कुछ भी हो सकती है okay किसी का नाम हो सकता है उसकी location हो सकती है उसकी contact information हो सकती है okay तो data protection क्या है data protection है अपनी information को आप कैसे protect कर सकते हो आप कैसे decide करोगे कि आपको कितनी information online share करनी है okay when you are communicating with others online how you will protect your personal information okay as internet uses has increased over the years so has the importance of data privacy okay जैसे जैसे internet का use increase होता जा रहा है internet का uses भडता चला जा रहा है वैसे ही हमारी जो personal data है data privacy है उसकी भी importance increase होती जा रही है right okay हमें अपनी जो personal information है उसको क्या करना है protect करके रखना होता है when we are using the internet okay websites applications and social media platforms open need to collect and store personal data about users in order to provide services जो क्या होता है हम जब online क्या करते हैं work करते हैं या online हम कुछ भी use करते हैं तो क्या होता है कुछ applications ऐसी होती है कुछ websites ऐसी होती है okay जो क्या करते हैं हमारी personal information collect करते हैं okay in order to provide us service हमें services provide करने के लिए right okay however some application and platforms may exceed users expectations for data collection and uses leaving users with less privacy than they realize लेकिन क्या होता है कुछ कुछ time ऐसा होता है sometimes क्या होता है कुछ applications ऐसी होती है online कुछ platforms ऐसे होते हैं जो हमारी expectation से ज्यादा क्या करते हैं हमारी personal information collect करते हैं okay जिससे हमारी privacy को क्या होता है खत्रा होता है okay we leave with less privacy वो बहुत कुछ हमारी हमारा contact number आपका ले लेंगे आपका address हो जाएगा तो यहां पर क्या आपने अपने अपना almost अभी data private data दे दिया online right तो in that case आपका क्या है यह this is exceeding the limit of giving the data on personal data right other apps and platforms may not place adequate safeguards around the data they collect which can result in data breach that compromises user privacy products related to the data karma होने इसे होता है कुछ apps ऐसे होते हैं और इस्की protection नहीं करते हैं आपका data ले लेते हैं और इससी protection नहीं करते हैं वह data क्या होते है वह data आपका जोरी हो सकता है जिससे आपकी privacy compromise हो जाएगी औक जिससे आपका address आपका connection number कही पर भी misuse हो सकता है कहीं पर भी share किया जा सकता है right okay okay now why is data protection important data protection important क्यों है personal data can be misused in a number of ways if it is not kept private okay जो हमारा personal data है उसको बहुत किसी भी तरीके से misuse किया जाता है अगर हम उसको private नहीं रख पाते हैं okay और if people don't have the ability to control how their information is used अगर लोग ये लोग के अंदर ये ability नहीं है कि वो control कर सके कि उनकी information कैसे use हो रही है okay तो data protection is mandated it is required to protect your private data fine इसका कैसे misuse हो सकता है criminals can use personal data to defraud or harass users criminals आपके contact number का आपके house address का आपकी personal information का use कर सकते हैं वो के आपको harass करने के लिए fraud करने के लिए right entities may sell personal data to advertisers or other outside parties without user consent आपका data advertisers के पास sell किया जा सकता है बेचा जा सकता है दोसी party के पास पास बेचा जा सकता है without आपकी consent के which can result in users receiving unwanted marketing और advertising जिसके results क्या होता हैं आपके पास unwanted ads आते हैं okay आपके पास unwanted marketing ads आते हैं right sometimes आपने देखा भी होगा आपका जो id होता है email id होता है तो बहुत सारे spam mails होते हैं तो वो क्या होते है वो unwanted advertising mails होते हैं right when a person's activities are threat and monitored they this may restrict their ability to express themselves freely especially under repressive governments okay अगर आपकी activities को track किया जा रहा है monitor किया जा रहा है कि आप क्या कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या है यह आपकी freedom कुछ ही ना जा रहा है right this may restrict their ability to express आप अपने आपको express करने से डरोगे okay especially under the repressive governments और जहां पर governments क्या है repressive मतलब जो governments दबाती है right okay in that case fine in many jurisdictions privacy is considered a fundamental human right बहुत सारे jurisdictions मतलब बहुत सारे countries ऐसे हैं जहां कि जहां के jurisdictions में क्या है जहां के laws में क्या है privacy को fundamental right okay and data protection laws exist to guard that right और बहां पर data protection laws okay in order to protect your personal data your personal life fine data privacy is also important because in order for individuals to be willing to engage online they have to trust that their personal data will be handled with care अब जो लोग online काम कर रहे हैं online work कर रहे हैं वो तभी online work कर सकते हैं जब उनको ट्रस्ट हो कि उनके उनका data बहुत ही अच्छे से with their personal data to organization to different different organizations होती हैं वो क्या होते हैं अपने customers को पूरा का पूरा assurance देते हैं कि उनका private data उनका personal data बिल्कुल safe रहेगा right so that the users can trust them and can have their services online okay तो users उनकी services को online use कर सके fine intellectual property क्या होती है वो property जो आपने अपने mind को use करके create किया है जो आपने intellect को use करके create किया है तो intellectual property rights are the rights given to the persons over the creations of their minds intellectual property rights वो rights है जो एक person को दीए गए है किसके लिए जो भी उसने creation किया है जो भी उसने create किया है अपने mind को use करके fine so intellectual property rights वो rights है जो लोगों को उन लोगों को दिए गए हैं जिन्नोंने कुछ creations की है अपने intellect को यूज करके, अपने mind को यूज करके, such as inventions, कोई inventions की है, literary work है, literary means textual work, okay, with or without illustrations, right, artistic work है, designs है, कुछ symbols, name, or whatever images, कुछ भी ऐसा काम है, जो आपने क्या किया है, user ने क्या किया है, एक person ने, not user, एक person ने, अपने mind से create किया है, right, अपने intellect को यूज करके, right, they usually give the creator an exclusive right over the use of his or her creation for a certain period of time, तो जो भी एक particular person ने, क्या किया है, अपने intellect को यूज करके, अपना एक work create किया है, एक art create किया है, whatever, जो भी कुछ create किया है, उस पर क्या होता है, उसका एक exclusive right होता है, उस काम पर, ओके, ठीके, तो वो क्या है, वो work उसका है, ऐसा नहीं है कि एक person ने किया, और दूसरे ने उसको अपना कह दिया, कि यह work मेरा है, no, तो उसको बोलते है intellectual property right, right, IP is protected in law, अब जो intellectual property है, किसी person की intellectual property है, उसको law protect करता है, कैसे? by using the patent, copyright and trademarks, okay, अब हम इसको patent, copyright and trademarks क्या होते है, one by one इसको समझेंगे, right, which enable people to earn recognition or financial benefits from what they invent or create, okay, जिससे क्या है, इसकी help से, जिन लोगों ने अपनी intellectual property create की है, वो उस intellectual property से नाम कमा सके, recognition मतलब उनको पहचाना जाए, okay, और इस intellectual property से वो एक beneficial benefit earn कर सके, right, उनको एक financial benefit हो सके, right, उसके लिए क्या है, उस intellectual property को protect करने के लिए हमारे पास कुछ laws है, okay, it aims to foster an environment in which creativity and innovation can flourish, okay, अगर किसी ने कोई invention की है, okay, और उस invention से, उसे recognition मिल रही है, उसको money मिल रही है, तो क्या होगा, that person will be more motivated, उस वो person और motivate होगा, और inventions करने के लिए, right, अगर लेकिन अगर उसकी invention स्टील हो जाती है, वो चोरी हो जाती है, और दूसरों लोग उसका use करते हैं, okay, by giving their own name, अपने नाम करके, तो क्या होगा, वो person demotivate होगा, तो यहां पे intellectual property rights का क्या रोल है, एक ऐसा environment create करना, जिससे लोग क्या करें, और creativity अपनी यूज करें, और innovation यूज करें, okay, और ऐसा environment create करना, जहां पे लोग safely feel करें, कि वो अपने intellectual property का यूज कर सकते हैं, right, okay, तो अब हम यह term one by one, देखेंगे कि यह क्या है, patent क्या है, copyright क्या है, trademark क्या है, जिसकी health से, क्या होता है, हम intellectual property को protect करते हैं, fine, now we have copyright, copyright क्या है, copyright refers to the legal right of the honor of intellectual property, यह एक right है, जो intellectual property के honor को दिया जाता है, एक legal right है, okay, इसका क्या meaning है, in simpler term, copyright is the right to copy, this means that the original creators of products and anyone, they give authorization to, are the only one with the exclusive right to reproduce the work, copyright क्या है, copyright है, कि जो एक original product है, जो एक original creation है, उसको copy करने का right, okay, उसको copy करने का right सिर्फ इसके पास है, जिसने उसको create किया है, fine, copyright legal honor को दिया जाता है, जिसकी यह legal honor को दिया जाता है, जिसकी वो intellectual property है, कि वो ही उसकी copies बना सकता है, जिसने उसको create किया है, या सिर्फ वो person उसकी copies बना सकता है, जिसको real honor ने authorization दिया यह परसन इसकी anyiäre की कॉपिस मेरा की कॉपिस बना सकता है right और यह कर सकता है इसं यह वह सकता वह क्रेटर वह इसकोbon reflect क का सकता है कोई दूसरे लगुर सार परसने दो कशने सकता है music of copyright, paintings, sculptures, films, computer programs, databases, advertisements, maps, technical drawings तो यह different, different क्या है, creative works है, जिन पर क्या मिलता है, जो honor होता है, उसको copyright मिलता है कि only the honor of that particular intellectual property can reuse it, can copy it, no other person fine, या फिर अगर honor किसी और को authorization देता है, तो वो person उसको copy कर सकता है, उसको reuse कर सकता है, दूसरा कोई भी उसको reuse नहीं कर सकता, so this is the copyright this is the copyright law, right, okay, next we have the patent, now patent क्या है, a patent is an intellectual property, right, for a technical invention, right, patent दिया जाता है technical invention के लिए, it allows you to prevent others from using your invention for commercial purpose for up to 20 years, और यह किसले दिया जा रहा है, कि जो आपकी invention है, उसको कोई भी commercial purpose के लिए use नहीं कर सकता, 20 years तब, right, जो आपने invention की है, जो आपकी technical invention है, okay, वो कोई और use नहीं कर सकता है, at least for 20 years, fine, you decide who is allowed to produce, sell or import your invention to other countries, आप decide कर सकते हो, जो real owner है, वो decide कर सकता है, कि कौन इसको produce कर सकता है, या sell कर सकता है, उसको बेच सकता है, या उसको import कर सकता है, okay, in those countries in which you, you own a valid patent, okay, जहां पे आपको patent दिया गया है, वहां पे आप यह work कर सकते हो, fine, तो patent is a right, which is provided to protect your intellectual property, your technical inventions, right, then we have the trademark, okay, trademark क्या है, the term trademark refers to a recognizable design, phrase, work or symbol that denotes a specific product and legally differentiate it from all other products of its kind, trademark क्या होता है, एक symbol होता है, okay, या कुछ भी एक design हो गई, word हो गया, phrase हो गया, symbol हो गया, जो क्या होता है, एक product को दूसरे product से differentiate करता है, एक company के product को दूसरे company के product से differentiate करता है, fine, our trademark exclusively identifies a product as belonging to a specific company, तो एक particular company का trademark उसको differentiate करता है, दूसरे company के same products जैसे milk है, milk में भी बहुत सारी varieties आती है, fine, तो एक जैसे amul का milk है, फिर mother dairy है, तो सब के trademark को अलग होता है, जो क्या होता है, जो क्या होता है, उस milk को क्या करते है, differentiate करता है, कि यह amul का milk है, यह mother dairy का milk है, okay, तो यहां पे trademark is used for differentiation, right, and recognize the company's ownership of the brand, और trademarks है, हम पतर करते हैं, कि किस brand का product है, right, जैसे मैंने भी आपको मिलके example दिया था, यह amul का milk है, यह mother dairy का, mother dairy का milk है, okay, तो like this, okay, तो these are the different laws which are provided to protect your intellectual property, okay, इनको बोला जाता है, intellectual property rights, copyright, patent, trademarks, तो यह क्या है, आपके intellectual property, property rights है, fine, plagiarism क्या होता है, plagiarism is stealing someone as intellectual work, plagiarism क्या होता है, किसी भी person के intellectual work को steal करना, चुरा लेना, intellectual work means, वो work जो उसने अपनी creativity से बनाया है, अपने intellect का use करके बनाया है, अपने mind का use करके बनाया है, okay, किसी person के work को intellectual work को steal कर लेना, मतलब चुडा लेना, उसको बोलते हैं हम लोग plagiarism, okay, तो intellectual work क्या क्या हो सकता है, it can be an idea, किसी का idea, literary work, literary work क्या होता है, literary work like books, किसी ने books लिखिया है, journals, newspaper, reports, articles, computer software, programs, तो यह सब क्या है, literary work, okay, और academic work, किसी ने कुछ अपना academic work दिया है, कुछ, let us suppose, एक particular project बनाया है, okay, या फिर कोई presentation दी है, तो यह सब क्या है, यह क्या है, एक person अपने mind से create किया है, अपने innovative ideas के help से create किया है, अगर हम किसी और के intellectual work को steal कर लेते हैं, ठीके, तो उसको क्या बोलते हैं, plagiarism बोलते हैं, right, and representing it as your own work without giving credit to the creator or without citing the source of the information, okay, तो अगर आप क्या करते हो, किसी और की work को अपना work बना कर present कर देते हो, और जिस person का intellectual work है, आप उसको कोई credit नहीं देते हो, ना ही आप यह side करते हो, यह बताते हो, यह refer करते हो, कि यह information आपको कहां से मिली है, fine, समझ में आया, तो plagiarism क्या है, plagiarism is stealing of someone's intellectual work, intellectual work, जो work किसी ने अपने mind का, अपने intellect का use करके बनाया है, जो work किया है, right, okay, so plagiarism can be classified as, plagiarism को हम दो types में divide कर सकते है, accidental or unintentional plagiarism, okay, and second is deliberate or intentional plagiarism, right, तो first we have accidental or unintentional plagiarism, वो plagiarism जो आपने किया है, आपने plagiarism किया है, मतलब आपने steal किया है, but accidentally किया है, unintentionally किया है, आपको पता ने था, but आप से हो गया, okay, तो इसमें क्या आता है, it involves careless paraphrasing, paraphrasing क्या होता है, paraphrasing होता है, आपने कहीं से कुछ भी copy किया, okay, और आपने उसको अपने खुद के words में convert करके समझा दिया, let us suppose आप, आपने internet से को information लिए, किसी ने internet में information डाली थी, आपने वो information लिए, और आपने उसको अपने words में change करके समझा दिया, तो उसको बोलते है, paraphrasing, right, changing the words or sentence, construction of a copied document, okay, आपने कोई भी document copy किया, उसके words को, क्या किया, change कर दिया, okay, उसके sentences को change कर दिया, right, इसको बोलते है, paraphrasing, quoting text excessively along with poor documentation, okay, और आपने क्या किया, जो आपको course मिलते है, मतलब जो आपके, जैसे आपने क्या किया, कोई भी information copy की, fine, उसके साथ आपने क्या किया, अपने खुद की documentation, अपने खुद के आपने कुछ information कहीं से उठाई, कुछ information कहीं से उठाई, और अपना खुद का documentation भी उसमें यूज कर लिया, तो यह क्या हुआ, you are stealing someone else ideas, you are stealing someone else intellectual work here, लेकिन यहां पर क्या है, आप accidentally यह सब कर रहे हो, unintentionally यह सब कर रहे हो, तो यह कौन सा plagiarism हो गया, यह हो गया, accidental और unintentional plagiarism, okay, now we have deliberate or intentional plagiarism, it includes copying someone else work, cutting and pasting, blocks of text, और any kind of media, तो इसमें क्या है, यहां पर हम क्या करें, deliberately, intentionally क्या करें, plagiarism करें, हम जानते हैं, that we are doing wrong, okay, हम किसी और के intellectual work को steal करें, बट हम फिर भी उसको करें, तो यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर क्या है, we are copying someone else work, हम किसी और का work पूरा का पूरा का पूरा का पूरा का पूरा का रहे हैं, ठीक है, any kind of media, हमने क्या किया, audio, audio steal कर लिया, okay, उसको use कर लिया, video files को use कर लिया, movie clips को use कर लिया, तो यह क्या है, यह है, deliberate plagiarism, right, intentional plagiarism, okay, from electronic sources, without documenting, and at same time publishing it on the web, okay, तो यहां पर क्या है, हम steal भी कर रहे है, okay, और उसको at the same time, हम publish भी कर रहे है, okay, internet पर worldwide web पर हम उसको publish भी कर रहे है, without the permission of the developers and creators, और जिसका वो real work है, okay, real person से permission लिये बगएर हम यह सब काम कर रहे हैं, ठीक है, creators से हम कोई permission नहीं ले रहे हैं, developers से हम कोई permission नहीं ले रहे हैं, तो यह क्या हो जाता है, यह हो जाता है, deliberate or intentional plagiarism, here we know that we are doing plagiarism, right, now here we have some examples of plagiarism, example of some common types of plagiarism, using some other author's work without giving credit to the author, अब क्या करते हैं, हम लोग क्या करते हैं, कुछ authors का work क्या करते हैं, steal कर लेते हैं, okay, और यहां पर उनको credit नहीं देते हैं, कि यह किसी इस particular author का है, okay, किसी author का किसी ने कुछ article लिखा है, कुछ book work किया है, तो क्या करना, उसके work को steal कर लेना, उसके work को as it is, उठा के copy paste कर देना, without giving credit to that person, fine, okay, then modifying lifting someone's production, such as music composition, composition, etc, without attributing it to the creator of the word, creator of the work, okay, तो किसी का music composition है, वो आप, वो steal कर लेना, as it is, उसको अपने movie में, या अपने, किसी videos में use कर लेना, okay, और जिसका वो real, जो product है, real music composition है, उसको कोई credit नहीं देना, तो यह भी क्या है, okay, now giving incorrect source of information, that is wrongful citation, मतलब, sometimes क्या होता है, आप information का source बता रहों लेकिन वो correct नहीं है, आपने इसको information कहीं और से लिए, बड़ आप source कहीं और बता रहें, okay, this is also plagiarism, right, failure in giving credit or acknowledging the contribution of others in a collaborative effort, to which you are also part of, अमान लोग को एक project है, वो बहुत सारे अमान लोग एक project है, जो चार लोगों ने मिलके बना रहा है, ठीके, तो वहां पर क्या है, आप पूरा का पूरा credit खुर ले जाओ, okay, सिर्फ मैंने create किया है, okay, failure in giving credit or acknowledging, और आप acknowledge नहीं कर रहे हो कि इसमें बाकी तीन लोगों ने भी क्या किया है, अपना, उन्होंने भी अपना support दिया है, right, now, using graphs, charts, figures, or images from a source without citing, तो sometimes what happens, बच्चे क्या करते हैं कि graphs, charts, figures, images, इन सब को क्या करते हैं अपने work के लिए यूज करते हैं, लेकिन यहां पर वो यह source नहीं बताते हैं कि किस source ते, कहां किस best side से उन्होंने इसको क्या किया है, copy किया है, okay, so this is also a type of plaggy rhythm, right, कि आप कहीं से graphs, chart, figures, images को क्या करें, copy करें, as it is, but you are not telling the source of the, from, but you are not telling the source from where you are taking these, all these things, okay, now next, incorporating another writer's words or phrases within a larger paraphrase without quotation mark or citation, if you copy as it is words, what happens in quotation marks, you always have to close the quotation marks, okay, so this is the answer that, yes, this is the one who has written it, this is the one who has written it, this is the one who has written it, so what is this, incorporating another writer's words or phrases within a large paraphrase, which means that you have to use a same thing to explain the explanation, fine, and in that, what do you want to do here and out of this explanation, and if you use the other writer's words and phrases, you don't put it in quotation marks, because this is not enclosed, or they refer to this particular writer's saying or that this particular writer has written it, okay, तो यहां पर इस इस और प्लेगरिस्म होता है किसी का वर्क स्टील कर लेना पर उसको क्रेडिट ना देना स्टील कर लेने और उसमें थोड़ा सा मोडिफिकेशन करके उसको डिफरेंसौच बना कि क्या करना ड्यासी पब्लिश कर देना ओके इर वी हैब थीज एक्सम्पल आउ प्लेगरिस्म प्लेगरियर थीज़्वाइट ट nagट। प्लागिरिज्म को कैसे अवाइड करें प्लागिरिज्म शुट बी अवाइड बाइड फोलिंग सिंपल मीजर्स औके यूज यूर ओन आडेस और इंटरनेट थीक है इंटरनेट से सब कुछ कॉपी करने के बजाए आपको क्या करना चाहिए अपने खुद की क्रेटिविटी जूट के है तो क्या करना चाहिए अजिए अन्य संबूल्ण को क्रेडिट के अपने थीक अग में यहां से जाए प्सक्राएं कि हीक दिनन चाहिए रह इण जब तेना चाहिए रही शायव前 और उनस वेशन ना उन्हें प झाल झाल सिबकें, जब किसी वेशनस फ़र्फे करते हो इसका उनस वेँस्रों कह दया है तो प्रेंड मेंmodern लियोगार। कि I have taken this book from this author's book or this author's journal whatever right now use online tools to check for plagiarism अगर आप नहीं आप unintentionally plagiarism कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप ना करें तो आप क्या कर सकते हो online tools की help ले सकते हो plagiarism को check करने के लिए fine develop your writing skills और अपने writing skills को develop करो जिससे क्या होगा आप आप उसे लिखना start करोगे okay इससे क्या होगा आप less the more you will start writing yourself less you will steal written work from internet fine तो आपने writing skills को आप develop करो start all software applications require a software license in order to run जितने भी software applications होते हैं वो तभी रन करते हैं जब आप उसके जो उसका एक particular license होता है उसके लिए agree करते हैं तो यहां पर क्या लिखा हुआ है all software application required जितने भी software applications होते हैं वो क्या करते हैं वो उनके लिए requirement होती है software license की in order to run उनको तभी आप चला सकते हो जब आप software license के लिए agree होते हो fine आप software license is a legal document software license क्या होता है एक legal document होता है ओके that governs how the software can be used जो यह बताता है कि software को कैसे यूज किया जा सकता है और रिश्टिबूटेड उसको आप कैसे यूज करेंगे और कैसे उसको डिश्टिबूट आप कर सकते हैं ओके तो software license क्या है एक legal document है जो आपको agree करना पड़ता है in order to use the software और यह illegal document क्या बताता है कि आप software को कैसे use करोगे और कैसे आप उसको distribute कर सकते हो When you download or install software You are asked to agree to the terms of a license जब भी आप कोई भी software download करते हो और install करते हो तो आप से कहा जाता है कि आप software license के लिए अगर आप agree हो Then you are able to install it otherwise not आपने जब भी दिखाओ को जब भी आप कोई software install करते हो तो इन दा एंड एग्रीमेंट का वह आता है पेज उस पर आप जब टिक करते हो तो आपका process क्या होता है installation process complete होता है तो वह क्या होता है software license होता है software is generally copyright protected software क्या होता है mostly copyright protected होता है copyright मैंने आपको पहले वीडियो में बता है copyright क्या होता है कि जिस particular company ने जिस particular person ने उसे बनाया है सिर्फ वही उसकी copies बना सकता है कोई दूसरा person उसकी copies नहीं बना सकता है तो software क्या होता है mostly copyright protected होते हैं unless it is specifically made available in the public domain जब तक कि वह ऐसे नहीं बनाया जाते उन्हें specifically ऐसे नहीं बनाया जाता के पब्लिक के लिए वह available हो तो क्या है unless it is specifically made available in the public domain जब तक कि वह agree नहीं किया जाता वह company जिसने software बनाया है वह खुद rights नहीं देती पब्लिक को उसकी copies बनाने के लिए fine a typical license grants a user permission to use one or more copies of the software without copyright infringement जो एक typical license होता है वह क्या होता है यूज़र को permission देता है कि वह एक या एक से जादा one या उससे जादा copies software की use कर सकता है अट yeah does copyright infringement मनलब copyright का उलंगन किये बगैर वह एक या एक से ज्यादा 커피ी software की use कर सकता है यह किसके धृए जाता है यह permission दी जाती सौट वेर लाइसेंक स्थ LIKE सब्सक्राइब कर सकते हो मतलब और लोगों में इसको अगें डिस्टिब्यूट कर सकते हो और को सब्सक्राइब कर सकते हो और कौन से सिस्टम पर इंस्टालोगा वाइन रिक्ली सब्सक्राइब कर सकते हो of criteria of their use okay the software license को basically हम two types में divide करते है proprietary licenses and free and open source licenses okay इनकी किस criteria के उपर इनको divide किया है इनके use के criteria पर बनलब इनको हम कैसे use कर सकते हैं राइट एंद फुर्थर प्री और ओपन सोर्स जो licenses होते हैं वो divide होते हैं copy left license and permissive license okay that we will do one by one okay let us start with proprietary license okay first we have proprietary license in proprietary licenses exclusive rights in the software are retained with the owner or developer or publisher ठीक है तो proprietary जो license होते हैं okay उसमें क्या होता है जो software के जितने भी rights होते हैं वो किसके पास रहते हैं वो जिस जो software का owner होता है या software का developer होता है या publisher होता है उसके पास होते हैं मतलब software से related सारे के सारे राइट अगर प्रोप्राइटरी license है software का तो उसके सारे के सारे राइट किसके पास रहते हैं honor of the software जो उसका मालिक है software का जिसने डिवलप किया है उसके पास होते है सारी rights ओके दे रिजर्व आल दे फ्रीडम्स एंड राइट्स तो यूज एंड डिस्टिब्यूट इस प्रोप्राइटी software ओके तो जिसने software बनाया जिस company ने बनाया है जिस person ने बनाया है उसके ही पास सारी की सारी राइट्स और सारी की सारी फीडम्स होते हैं कि कैसे software को यूज किया जाएगा और कैसे software को distribute किया जाएगा ओके प्रोप्राइटी software इस ओन बाइट्स ओनर यूज लिए लाज कंपनी लाइक गूगल और Microsoft यह क्या कहीं प्राइट्स ओनाय जाते हैं अंक्या इन इनके पास ही घूते हैं टो जितने भी स्फिट्नी प्रोपर्टी राइट शोते हैं फोसारे के सारे क्षारे कि पास रमिंग tauit어서 क्या कर सकता है जोरी फोडिक कर सकता राया का सकता रिस्टिप्यू literal को थिस बता चैन्ग कर सकता हमान Hadim को री यूस नहीं कर सकता है कोई और इसके सोर्स कोड को चेंज नहीं कर सकता है प्रोप्राइटे सोफ्ट्वेर इस सोफ्ट्वेर दैट इस सोली ओर बाय दा इंडविजेशन और सब्सक्रा इंडविजे divi इस सोफ्ट्वेर इसको बना यह पुदरी सॉट्वेर अचो प्रिटि आप yanessa तो यह कंप्लीटली क्या होते है और के अंडर होते है जिनों इसको बनाया है कोई और इसको ना तो यूज कर सकता है कोई modified version बना के डिस्टिब्यूट कर सकता है एसा निहीं कर सकता है असे मिलता जूलता बनाए उसको डिस्टिब्यूट कर दिनो ऐसा भी नहीं हो सकता okay Microsoft Office & Adobe Photoshop are examples of proprietary software तो यहां पर हमारा Microsoft Office and Adobe Photoshop examples है proprietary software के जो completely owner के under है कोई और company या कोई और developer उसको reuse नहीं कर सकता उसको redistribute नहीं कर सकता जो कोई now second one is free and open source license the free and open source license of a software gives user the right to modify and distribute the software अगर किसी software को free and open source license मिला हुआ है तो उसके users को ये right मिल जाता है कि वो उसको modify भी कर सकते है और उस software को distribute भी कर सकते है open source software as the name suggests is software for which the source code is released open source software वो software होते है जिनका source code मतलब जिनकी जो coding होती है वो publicly release कर दी जाती है इसली उसको देख सकती है कि ये software कैसे बनाया गया है इसके front end में कौन सी coding की गई है इसके back end में कौन सी coding की गई है आप इसके back end में कौन सी coding की जोटा़ की बनाया गया है कि गई है कौन कौन सी है कौन्सी प्रोग्राइम में का इसको देख सकते है कि इसको क्यों कौन सी इसको बनाने ना तो इसको बनाने लूपे और लिए रहे जो़ड आइए और इसलिए किया जाता है कि इसको कोई भी यूज कर सके कोई भी यूज कर सके उससे कोई भी बेनेफित ले सके ओके open source software is typically free to use open source software कौन से होते है जो बिल्कुल freely available होते है यूज करने के लिए okay which has led to the use of the term free and open source software इसलिए इनको free and open source software भी कहा जा सकता है okay force force means free and open source software fine यह question भी आ सकता है what is force you should know what is force free and open source software right open source software is often developed in a collaborative manner open source software होते हैं वो mostly collaborative manners में developed किये जाते हैं collaborative manner means बहुत सारे लोग या बहुत सारी एक से ज्यादा companies मिलके इनको develop करेगी यह एक से ज्यादा individual मिलके एक software को develop करेंगे okay where many users contribute to ongoing improvements यहां पर users भी इसके improvement में contribute कर सकते हैं fine typically a user community maintains a website where the latest version of the software can be obtained and where users can share ideas on how to use and improve the software okay typically क्या होता है जो user community होती है वो एक website maintain की जाती है जहां पर software के latest version को share किया जाता है okay वहां से users क्या करते हैं उसमें अपने इसको शेयर कर सकते हैं कि कैसे इसको यूज किया जाए और कैसे इस software को इंप्रूव किया जाए okay so in this way they can share their ideas they can share their knowledge with the companies of the software ठीक है जो companies वो software बना रही है fine library office and GNU image manipulation program are example of open source software तो यहां पर दो example दिये गया है okay जो क्या है open source software है जिनको जो freely available है और आप जिसके source code में changes कर सकते है fine okay now open source software license is further categorized as open source software license को हम further categorize कर सकते है permissive license में and copy left license में fine both copy left and permissive licenses allow users to copy modify and redistribute copy freely अब यह दोनों license क्या करते हैं दोनों allow करते हैं users को copy कर सकते हैं software को modify कर सकते हैं और software को redistribute भी कर सकते हैं okay उसके code को redistribute कर सकते हैं however the main difference between the two lies in the degree of restrictions कौन सा लाइसन्स कितने रेस्टिक्टिक्टिवनेस रिगार्डिंग डियर डिस्टिबूशन ठीके तो परमी से वह copy left license कि किसके पार्ट है मतलब कि वह है open source software के तो यह दोनों लाइसन्स क्या प्रोवाइड करते हैं कि आप software को कौपी भी कर सकते हो को modify भी कर सकते हो से उसके code को रेस्टिपूट भी कर सकते हो लेकिन दोनों में difference क्या है दोनों में difference है कि degree of restrictions मतलब कौन सा license कितने restrictions लगाता है तो आप हम देखेंगे ओके विन वन modifies a copy left software अगर किसी software ने कौन सा license कौन सा license कौन सा license copy left license ठीक है विन वन modifies a copy left software वन is obligated to keep their new altered code under open source so it can be publicly available ठीक है तो अगर किसी software के पास क्या है copy left license है और कोई भी individual उसको modify करता है तो one is obligated to keep their new altered code तो वो individual क्या करेगा क्या करेगा जो भी code उसने altered किया है modify किया है वो उसको भी पुब्लिक ली available कराएगा fine okay copy left software जो है उसमें जो भी modification होगा या वो company करती है या कोई person करता है वो उसका modified version भी public में क्या करेगा freely available कराएगा और उसे public करेगा fine the main idea behind a copy left license is that if a user is using any free content okay then anything that is made out of it should be free as well क्या idea है उसका क्या idea है कि अगर कोई user use कर रहा है free content okay and then anything that is made out of it और उस free content से वो कुछ और बना रहा है तो जो उसने modified version बनाया है वो भी publicly free होना चाहिए okay तो इस पे copy left software कौन से software है उसको कोई भी use कर सकता है कोई भी modify कर सकता है लेकिन अगर modified जो software बनता है वो भी publicly available होना चाहिए fine example of copy left license include the copy left license के examples है general public license okay creative commons license lesser general public license mozilla public license तो यह सारे क्या है यह copy left licenses है fine whereas when one modifies the permissive software there is no such restriction except to give credit to the original work लेकिन अगर किसी software के पास क्या है permissive license है okay तो वो software क्या हो गया permissive software ठीक है तो अगर कोई भी company a person permissive software को modify करता है तो उसके उपर ऐसी कोई restriction नहीं है कि वो modified version को publicly available कराए okay वो original work को credit तो देगा मतलब कि यह मैंने इस particular software में ही changes किया है लेकिन ऐसा जोरी नहीं है कि जो modified version उसने बनाया है वो public को available कराए okay the user has the freedom to use the altered code however one wishes to this person ने उस code को alter किया है modified version बनाया है वो उसकी उसे कैसे use कर सकता है ठीक है one also has the freedom to make it proprietary software अगर वो चाहता है कि जो altered जो modified version उसने बनाया है वो उसे proprietary software बना दे तो उसको proprietary software भी बना सकता है proprietary software क्या होता है जिसमें सारे rights owner के पास होता है तो वो क्या होगा अगर modified version को अपने अंडा लेना चाहता है तो उसको ले सकता है fine तो copy left और permissive software में क्या difference होगा copy left में क्या होगा अगर कोई user से use करता है modify करता है तो modified version पब्लिक में available कराना पड़ेगा ठीक है अगर परसन उसका कोई भी company है इंडिविजल उसका modified version बनाता है तो उसके उपर depend है कि वह से public में available कराए या नहीं कराए अगर वह कराना चाहता है तो वह publicly available करा सकता है अगर नहीं कराना चाहता तो उस modified version को proprietary software भी बना सकता है मतलब उसके सारे rights अपने अंडर ले सकता है तो permissive license include permissive license include करता है पाची W3C ठीक है now due to the option of turning an open source software into proprietary software permissive software is usually preferred by companies over a copy left software अब यहां पर क्या है इस option की वज़े से कि हम open source open source software को proprietary software में convert कर सकते हैं तो क्या होता है permissive software तो companies किसको prefer करती है permissive software को prefer करती है क्योंकि उनकी पास इसका benefit है वह क्या करेंगे एक open source software को modify करके permissive बना देंगे completely अपने अंदर ले लेंगे तो they will get the benefit to mostly किसको prefer करते है permissive software को prefer करते है companies ठीक है okay over the copyright software they can exploit for the commercial purposes without having to disclose their edited code तो जब permissive software बन जाएगा तो क्या होगा क्या करते है उसको copyright उसका अपने अंडा ले लेंगे ठीक है तो इस वज़े से क्या होता है जो companies होती है वो किसको preference देती है permissive license को preference देती है permissive software को preference देती है okay now we have some broadly used license okay तो यहां पर हम कुछ license को पढ़ेंगे जो बहुत commonly used होते है fine then first we have creative commons license okay it has four basic parts इसके four basic parts है सबसे पहले है accreditation author accreditation क्या होता है मतलब एक person है उसको acknowledge किया जाए उसके बारे में बताया जाए जिसने कोई भी achievement किया है या उसने कुछ भी बनाया है fine author must be acknowledged as the creator of the work जो भी creator है work का जिसने जो भी create किया है उसको acknowledgement दिया जाए उसको एक पहचान दी जाए मतलब उसको okay the work can then be modified distributed copied and used otherwise okay मतलब आप उस work को modify भी कर सकते हो distribute भी कर सकते हो उसकी copy भी बना सकते हो उसको अलग तरीके से use भी किया जा सकता है लेकिन आपको यह सब अपने नाम से नहीं सिर्फ उस person के या उस company की नाम से ही करना होगा जिसने वो particular work किया है उसको आपको पहचान देनी होगी उसको इसको distribute कर सकते हो इसको copy भी कर सकते हो लेकिन आपको यह बताना होगा कि यह जो modified version है इसका original version इस particular company ने बनाया था fine then you have second point shared with cc the work can be modified and distributed but only under the cc license आप उस work को modify भी कर सकते हो और उसको distribute भी कर सकते हो लेकिन उसका license क्या रहेगा उसका creative common license ही रहेगा कोई दूसरा license आप उसमें apply नहीं कर सकते हो right okay non commercial work can be modified and distributed but not for commercial purpose purposes आप work को modify भी कर सकते original work को modify भी कर सकते हो इसको distribute भी कर सकते हो okay लेकिन commercial purpose के लिए नहीं कर सकते commercial purpose के लिए मिस्ट आप अपने फायदे के लिए उसको modify करके उसको sell नहीं कर सकते okay आप उसको freely available ही करा के लिए यूज नहीं किया जा सकता है आप उसे बेनेफिट नहीं उठा सकते हैं नो डेरिवेटिव वर्क्स यू किन कॉपी एंड डिस्टिब्यूट दे लाइसेंस्ट वर्क बट यू कांट मोडिफाइट इन एनी वे और क्रेट वर्क बेस्ट ऑन दे ओर तो कि आप उसकी क असके देट बेस्ट सेखले का अबयां जाता धनारे किने ब Tabii कि देटेश्यूनां सबस्क्रा एंड के सथा लिए लेकिन आप क्या क्या है मैंण है टीज किने जेनरी चैशने यह सार čे विसके पास कॉसा का शुच्यार्यक्ट में कर यह सब्सक्रा नहीं अटो यह फीचर्स की किसके है रहे क्रेटिब कॉमन लाइसे सॉट्वेर को कर से टॉक्ट रहे में पशूल को नुष्रीग कॉपलीग कॉपली लाइसे को keeping कॉपी लेफ्सेश कमा अंग まे the software there's no limit to copying the code you can copy it on your own server on your local workstation anywhere as many times as you want okay तो इस की सॉट्विर की हम कितनी भी copies बना सकते हैं इसको हम अपने server पर copy कर सकते हैं इसको हम अपने server पर कॉपि कर सकते हैं इस को हम कहीं पर भी copy कर सकते हो जितने time चाहे उतने time इस software को copy कर सकते हैं जिस software के पास क्या है general public license है okay then distribution you can distribute it in your thumb और hard drives हम इसको अपने pen drive, thumb drive hard drives में share कर सकते हैं you can distribute the code under this license with a download link on your website आप इस software को अपनी website बे भी share कर सकते हो इस software का link fine or you can print the code on the paper इसके code को आप paper पे print भी करा सकते हो in fact whatever form of distribution you prefer तो आप किसी भी तरीके से इस software को distribute कर सकते हो fine charge a fee you can charge someone for the software but remember to give them a copy of the GPL license आप even इसको अगर दूसरे को देने अगर आप इसको distribute करे हो आप इसके लिए कुछ amount चाहते हो कुछ charge करना चाहते हो तो आप वह भी कर सकते हो लेकिन आपको GPL license की copy भी देनी पड़ेगी software के साथ fine which would tell them that they could get the software free from elsewhere और इस license से जो इंडिविजल इसको बाइ कर रहा है वो इसको पता चाह सकता है कि यह freely available है और वो कहीं और से इसको freely खरी सकता है instead of giving you charge okay this also give you give you a chance to tell them why you are charging for it और यह आपको इस license से तुरू आपको यह भी बताना पड़ेगा कि आप जो charge ले रहे हो वो आप किसले ले रहे हो fine जो amount आप लेना चाहते हो वो क्यों लेना चाहते हो okay next license is Apache license it offers the following salient features okay Apache license के features क्या क्या है rights are never ending once the rights under Apache license have been granted you can continue to use them forever there is no need to renew them एक बार आपको इस Apache license मिल जाता है ठीक है तो आप उस license को हमेशा यूज कर सकते हैं आप उसको कभी भी आपको reuse करने की जुद नहीं है okay तो यह जो हमारा जो CC license था और GPA license था वो कौन से थे वो copy left license थे और Apache license क्या है Apache license हमारा permissive license है तो Apache license आपको एक बार लेना है और एक बार आप आपको लेना पड़ेगा और आपको इसको हमेशा यूज कर सकते हैं आपको इसको renew कराने के जुद नहीं होती है वर्ड़ वाइड ऑफ राइड इवन इफ राइड साग्रेंटेट वन कंट्री आपने एक कंट्री में उस और वो क्या होते हैं वह और सारी कंट्री में वह राइड आप यूज कर सकते हैं वर्ड वाइड आप यूज कर सकते हैं अगर आप एक कंट्री में आपको राइड दिये गये हैं और आपको राइड वह राइड वह राइड से और रोयल्टी वह रोयल्टी क्या होती है और शंपमफंग है जो और यूज कोपी ऑफ आपसर जासे लोगव्यक्तारण में या और एंस औक गड़िग रोयल्टी नहीं ही वह रहा है जार्द सब्सक्रीफाष जो यह राइड अजर्टी है Sum संसें और 9ंट में ना तो आपको एडवांस में देना है ना ही उसके यूस करने के बाद देना है और पर यूसे ना ही यूसे पर देना है और अपको किसी इस लाइसंस के लिए किसी तरह का कोई चार्ज नहीं देना है ना ही एडवांस में देना है ना ही उसके यूसे पर देना है तो आपको पर नहीं करेंगे पाइट, copyright refers to the legal right of the honor of intellectual property, तो copyright क्या है, एक legal right है, जो intellectual property के honor को दिया जाता है, intellectual property कौन सी property होती है, जो कोई भी person, अपने intellect की help से create करता है, अपने mind की, अपने ideas की help से create करता है, कोई भी person, individual or organization right, in simpler terms, copyright is the right to copy, basically ये क्या है, copyright एक right है, जो intellectual property को copy करने के लिए जाता है, means who can copy that property, कौन उस property को copy कर सकता है, fine, this means that the original creators of the product and anyone they give authorization to are the only ones with the exclusive right to reproduce the work, copyright, copyright, वो right है, जो ये निश्चित करता है, ये ensure करता है, कि जो intellectual property है, किसी भी individual की, या organization की, जो उसका original creator है, सिर्फ वही person या सिर्फ वही organization उसकी copies कर सकती है, या फिर वो organization या person जिसको real creator ने authorization दी है, ऐसा करने की, ठीक है, ऐसा करने के लिए authorized किया है, कि you can create the copy of my work, fine, okay, तो ये क्या है, it is the exclusive right to reproduce the work, only the real creators of the intellectual property can reproduce it, वो उसकी copies बना सकते हैं, उसको reproduce कर सकते हैं, या फिर वो organization या individual जिसको authorization दी गई है, real creators के द्वारा, okay, works covered by copyright, range from books, अब इसके इंदे कौन-कौन से work आते हैं, वो सारे work आते हैं, जो एक intellectual, जो एक intellect को use करके बनाए गए हैं, जैसे book लिखना, okay, music create करना, paintings, sculptures, films, computer programs, databases, advertisements, maps, and technical drawings, etc., fine, so, यह कुछ examples है, intellectual properties के, fine, copyright law, grants, right to control the reproduction, यह जो copyright law है, वो कौन-कौन से rights देता है, कि जो real creators है, वो control कर सकता है, reproduction, reproduction means, अपनी property का, जो उसने create किया है, उसका reproduction, मतलब that individual, the real creator, or the organization can reproduce it, no one else, okay, making derivative works, मतलब उस real work में से, और उसके, उसकी copies create करना, उसके, उसमें से derivative, derivative के होता है, drive करके बनाना, एक real चीज में से drive करके दूसरी चीज़ को बनाना, okay, distribution and public performance, real work की intellectual property का distribution कैसे करना है, उसकी public performance और उसको publicly कैसे display करना है, यह सारे के सारे rights किसके होते हैं, real creators के होते हैं, okay, इन इंडिया, original owners are protected by copyright laws all of their lives plus 60 more years after their death, तो इंडिया में क्या है, जो भी copyright law क्या करते हैं, लेते हैं अपने intellectual property के लिए, वो उनकी throughout life considered होती है, इवर उनकी death के बाद भी 60 more years तक वो रहती है, fine, तो intellectual, sorry, copyright है वो क्या है, एक ऐसा right है जो एक particular individual organization की intellectual property को protect करने के लिए बनाया जाता है, fine, now we have how copyright works, copyright कैसे काम करता है, under copyright law, a work is considered original if author created it from independent thinking, void of duplication, copyright law के अंदर से वही उसी काम को original माना जाता है, जिसको author ने अपने thinking से बनाया है, independent thinking से बनाया है, कोई किसी भी तरह की उसमें duplication नहीं है, किसी का भी उसने idea still नहीं किया है, उसने खुद के ideas को, खुद के intellect को use करके अपने work को create किया है, okay, इस type of work is known as original work of authorship, okay, तो इस type के work को हम क्या बोलते है, original work of authorship, okay, anyone with an original work of authorship automatically has the copyright to that work, तो जिसने भी अपने work को independently create किया है, okay, वो automatically क्या हो जाता है, वो copyrighted work माना जाता है, fine, preventing anyone else from using or replicating it, और copyright work क्या होता है, कोई भी दूसरा person या organization ना तो उसको use कर सकता है, ना ही उसकी copies बना सकता है, okay, replication means copies बनाना, the copyright can be registered voluntarily by the original owner, और कोई भी individual organization अपने work के लिए copyright law को register करवा सकता है, fine, for an original work to be copyrighted, it has to be in tangible form, और क्या condition है कि जो original work है, okay, जिसको जिसके लिए आपको copyright जिसको आपको copyright करवाना है, वो tangible form में होना चाहिए, tangible form काउन सी होती है, जिसको आप touch कर सको, okay, this means that any speech discoveries, musical scores or ideas have to be written down in physical form, तो आपको जो भी आपका intellectual work है, उसको आपको एक tangible form में लाने के लिए उसको आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है, in the form of soft copy or you can write it on the papers, okay, in order to be protected by the copyright, तभी उसको copyright, तभी वो copyright law के अंदर आता है, ठीक है, तो यह हमारी condition है कि जो intellectual work है, that should be tangible, जो भी आपने discovery किया, जो भी आपने intellectual property create किया, उसको आपको क्या करना है, आपको एक written form में उसको लाना है, okay, now we have copyright infringement, copyright infringement क्या होता है, copyright infringement means copyright का उलंगन करना, उसके against जाना, okay, copyright law के against जाना, copyright infringement is the use or production of copyright protected material without the permission of the copyright holder, तो copyright infringement क्या है, copyright material को use करना, okay, क्रेटर के जिसने वो, जिसका वो material है, उसकी permission के बिना, okay, तो यह क्या हो गया, copyright infringement हो गया, copyright के against जाना, उसका उलंगन करना, fine, music and movies are the, are two of the most well-known forms of entertainment that suffer from significant amounts of copyright infringement, तो सबसे जादे जो copyright infringement कहां होता है, music and movie industries में होता है, जहां पे बहुत जादा क्या होता है, स्टेलिंग होती है, music की भी और movies की भी, fine, okay, individuals and companies who develop new works register for copyright protection to ensure that they can get profit from their efforts, जो भी individual और companies है, जिनोंने अपनी एक intellectual property बनाई है, वो क्या करते हैं, यह अपनी वर्क के लिए copyright law को register कराते हैं, ताकि उनको उनकी property से फायदा हो सके, only they can get the profit from their efforts, ठीक है, ऐसा नहीं है, क्योंकि उन्होंने जो भी क्रेट किया उसको दूसरे लोग use करें और वो उससे फायदा उठाएं, इसलिए वो क्या करते हैं, copyright कराते हैं अपनी property को, fine, other parties may be granted permission to use those works through licensing arrangements or by the works from the copyright holder, तो अगर किसी और को वो work use करना है, तो कैसे कर सकता है या तो license लेके ठीक है एक particular amount देके license देके या फिर वो copyright holder से उस work को buy करके खईद कर, तो इस तरीके से आप copyright material को use कर सकते हैं, free and open source software is a software that is both free software and open source software, force एक ऐसा software होता है, जो क्या है, एक free software है, okay, as well as क्या है, open source software है, okay, where anyone is freely licensed to use, copy, study and change the software in any way, जहां पर यह क्या होता है, publicly available होता है, और कोई भी person, individual organization इसको use कर सकती है, copy कर सकती है, study कर सकती है, अगर वो software में कोई change करना चाहती है, तो वो change कर सकते हैं, मतलब users, okay, in any way, and the source code is openly shared, so that people are increased to voluntarily improve the design of the software, okay, तो इसका source code होता है, वो क्या होता है, openly shared किया जाता है, जिससे people, जो लोग है, वो increased हों, okay, उसके software design में change करने के लिए, अगर वो कोई innovative amendment करना चाहते है, कोई change करना चाहते हैं, software में वो कर सकते हैं, okay, this is in contrast to the proprietary software, where the software is under restrictive copyright licensing, and the source code is usually hidden from the users, तो यह क्या कह रहा है, यह proprietary software से बिल्कुल अलग है, क्योंकि proprietary software क्या होता है, वो उसके अंदे copyright restrictions होते हैं, आप उसको ऐसे ही use नहीं कर सकते हैं, उसका source code होता है, proprietary software का वो publicly available नहीं होता है, तो this is different, this is totally opposite to the proprietary software, क्योंकि free and open source software क्या होता है, जहां पर जो freely available है, we can download it from internet, and without giving any cost, as well as we can change the source code of the software, fine, और proprietary software क्या होता है, जिनको आपको buy करना पड़ता है, you cannot get, you cannot freely download them from the internet, आपको इसके लिए कुछ ना कुछ amount देना पड़ेगा, fine, free and open source software allows users and programmers to edit, modify or reuse the software's source code, okay, this is totally free, freely available, okay, this gives developers the opportunity to improve program functionality by modifying it, okay, तो यह क्या है, यह developers को एक opportunity देता है, कि वो उस program की functionality को improve कर सकते हैं, उसको modify कर सकते हैं, okay, the term free indicates that, the software does not have constraints on copyright, तो यहां पर free का एक meaning यह भी है, कि software के उपर कोई भी copyright नहीं है, कोई भी license नहीं है, for software के उपर जो copyright constraints नहीं है, fine, the term free software refers to a lack of restrictions on individual users as well as zero cost, तो यह क्या कह रहे हैं कि जो free software है, उसका क्या meaning है, एक तो कोई भी इस software पर restrictions नहीं होती है, और इसकी जो cost होती है वो भी zero cost होती है, fine, the term open source software refers to collaborative or network development, open source software कैसे होते हैं, जो एक collaborative means, लोग मिलकर उसको बनाते हैं, okay, network मतलब एक लोग का network मिलकर उसका development करता है, तो एक summary जो हम बोलेंगे, free and open source software की वो क्या है, these are the software which are freely available, okay, we don't have to pay any cost for them, okay, we don't have to buy them and, we can change, we can do any change in the source code of the software, हम उसके source code में कोई भी change कर सकते हैं, okay, fine, तो आप देखेंगे इसके कुछ examples, now here we have some examples of free and open source software, cybercrime is any criminal activity that involves the computer network device or a network, so cybercrime क्या है, cybercrime क्या है, cybercrime एक criminal activity है, जो किसके थू होती है, computers के use से होती है, network devices, वो devices जो network से attached हैं, या फिर network के थू होती है, तो यहां पर network basically internet के लिए कहा जा रहा है, okay, the crime that you are committing on the cyberspace, okay, जो आप internet पर crime commit कर रहे हो, उसको क्या बोलता है, cybercrime, while most cybercrimes are carried out in order to generate profit for the cybercriminals, some cybercrimes are carried out against computers or devices directly to damage or disable them, कुछ cybercrimes commit किये जाते हैं, profit के लिए, frauds के लिए, money frauds होते हैं, cybercrimes के थू, cybercriminals money frauds करते हैं, उन्हें profit होता है इससे, okay, कुछ cybercrime किये जाते हैं, किसी company या organizations के setup को, computers को, devices को damage करने के लिए, या किसी individual के device को damage or disable करने के लिए, okay, cybercrime is a general term that covers crimes like phishing, credit card frauds, illegal downloading, child pornography, scams, cyber terrorism, creation or distribution of virus, spam, stealing identities, intellectual property infringement, online harassment, cyber stalking and so on, तो यहां पे कुछ journal क्या है, cybercrimes दिये गए हैं, okay, जिसको हम one by one discuss करेंगे, now we have some common cybercrimes, first we have the cyber trolls, cyber trolls refer to a person who purposely post opposing sarcastic demeaning or insulting comments about something or someone with an aim of targeting a person online, so cyber trolls कौन होते हैं, cyber trolls वो लोग होते हैं, जो दूसरे लोगों के लिए opposing opposing means, अगर मालो किसी ने कुछ comment लिखा है तो उसके against में जाके लिखेंगे, okay, दूसरे लोगों के लिए opposing post लिखते हैं, सर्कास्टिक comments करते हैं, सर्कास्टिक क्या होते हैं, दूसरों की comments का मजाक उडाना, व्यंग पून comment, okay, mocking करना, तो यहां पर अगर किसी ने किसी की picture पर या किसी की comment पर क्या करेंगे, सर्कास्म करेंगे, किसी को नीचा दिखाएंगे, inserting comments लिखेंगे, about something or someone with an aim, उनका aim क्या होता है, with an aim of targeting a person online, किसी person को online target करना, okay, trolling is a cyber crime, तो जो cyber trolling होती है, वो भी एक cyber crime है, in fact it is a form of cyber bullying, और यह किसके अंडर आती है, cyber bullying के अंदर, bullying क्या होता है, किसी को आप क्या करते हो, bullying क्या होता है, किसी को परिशान करना, okay, तो जब आप internet के, through communication, media के, through किसी को परिशान करें, तो क्या होता है, cyber bullying, okay, so this is cyber trolls, now next we have the cyber bullying, a form of harassment or bullying, inflicted to the use of electronic or communication devices, such as computers, mobile phones, laptops, etc, तो cyber bullying क्या है, cyber bullying है, type of harassment, okay, harassment है, या bullying है, आप किसको परिशान कर रहे हो, किसी को harass कर रहे हो, किसके through, electronic devices के through, communication devices के through, okay, like computer, mobile phone, laptop, okay, cyber bullying क्या है, जब आप, communication devices के through, electronic devices के through, किसी को harass करते हो, या, किसी को परिशान करते हो, तो वो होता है, cyber bullying, okay, next, we have cyber stalking, cyber stalking means, जब आप, internet के through, communication, media के through, किसी का, stalking का meaning क्या होता है, पीछा करना, okay, cyber stalking, the use of electronic communication, by a person, to follow a person, cyber stalking क्या है, electronic communication का, use करके, जब एक person, दूसरे person को, follow करता है, उसको बोलते हैं, cyber stalking, or attempts to contact a person, to foster personal interaction, repeatedly, despite a clear indication, of this interest by such person, या फिर आप बार बार किसी दूसरे person को, क्या करोगे, contact करने की कोशिश करोगे, in order to impose your personal interaction, अपने खुद के फायदे के लिए, अपने खुद के personal interest के लिए, बार बार आप किसी को message करोगे, call करोगे, या online बार बार, emails, or messages आप send करोगे, despite a clear indication, जबकि आपको clear indication दिया जा चुका है, कि that person is not interested in you at all, और monitors the internet, या फिर आप जब किसी के internet को पूरा monitor करते हो, उसके email account को monitor करते हो, उसकी timing को monitor करते हो, when he or she is coming online, okay, in order, okay, form of electronic communication commits the offense of stalking, तो जब आप उसको online, fine, बार बार follow करते हैं, तो यह क्या है, cyber stalking, fine, किसी को internet के थूह, communication media के थूह, follow करना, continuously follow करना, क्या होता है, cyber stalking, okay, next we have online job fraud, online job fraud, is an attempt to defraud people, who are in need of employment, by giving them false hope, promise of better employment, with higher basis, तो online job fraud क्या है, online job fraud में क्या होता है, online लोगों को क्या किया जाता है, love means उनको एक लालज दिया जाता है, okay, employment का लालज दिया जाता है, कि उनको employment दिया जाएगा, उनको जोब दी जाएंगी, दी जाएंगी उनको एक फॉल्स होप जूटी आशा दी जाती है उनसे जूटे प्रॉमिसिस के जाते हैं और बेटर एंप्लाइमेंट विद हायर वेजस ठीक है कि उन्हें बहुत अच्छे एंप्लाइमेंट मिलेगा जिसमें उनको हायर वेजस मतलब एक फिक्स इंकम मिलेग एक रेगुलर पेमेंट मिलेगी और वो काफी जादा होगी तो यह ओनलाइन जॉब फ्रॉड्स में क्या होता है ओनलाइन लोगों को फसाया जाता है जूब्स के लिए ऐसा होता कुछ निये वो उनसे स्टार्टि में कुछ अमांट मांगा जाता है तो यूव पे सम आपको लगेगा कि जहां से इमेल्स आरे हैं वो साइट्स क्या है लीगल साइट्स से क्या है जाता है लेकिंगर बources आंक मांपा जाते हैं आपको डिलक पर जाता है आपका कुछ ना कुछ आपकी जो information होती है आपका debit card number या credit card number या आपका CBV number क्या करते हैं उसमें आपसे वो फिल कराया जाता है इमेल जो आपके पास आता है उसमें पर क्लिक करने से पहले आपको बहुत ही अच्छे से इसको देखना चाहिए कि is it coming from the legal website or not okay तो phishing is what? phishing is the online fraud with the help of legitimate not legitimate looking sources okay these are not legitimate मतला वो legal sources नहीं है वो वैसे लगते है तो जो emails के crew fraud किया जाता है उसको बोलते हैं phishing next we have wishing wishing is an attempt where fraudster try to seek personal information like customer ID, net banking password, ATM PIN, OTP, card expiry date, CVV etc. through a phone call okay तो phishing क्या था जो fraud किया जाता है email के through right यहाँ पे wishing क्या है यहाँ पे आपके पास phone calls आएंगे और phones calls through आपको क्या करेंगे यहाँ आपको क्या सेथ fraud करेंगे किसी न किसी तारीको आप से आपका नेट banking passport लेने कोशिच करेंगे, ATM PIN लेने के कोशिच करेंगे CVV लेने यहाँ पे यहाँ पे जो फोड digging कैसे Quance root फ्रू किया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं विशिंग, fine, इमेल के फ्रू जो फ्रू जाता है उसको बोलते हैं, फिशिंग, right, और जो फॉन को फ्रू किया जाता है उसको बोलते हैं, विशिंग, right, Now next we have smishing, smishing is a type of fraud that use mobile phone text messages to lure victims into calling back on a fraudulent phone number, visiting fraudulent websites, और डाउनलोडिंग मैलिशिस कंटेंट वाया फ़न और वेब तो समिशिंग क्या है आपके पास जो आपके पास टेक्स मेसेजिस आएंगे जो आपको लर करेंगे मलब आपको लालस देंगे उनको उस पाटिकुलर नंबर पर जिस जहां से मैसेज आए वहां पर कॉल्बैक कर जाएंगे या फिर आपको लिंक भेजेंगे इस पाटिकुलर लिंक पर क्लिक करो तो आप कहां पर पहुंच जाएंगे फ्रॉड वैससाइट के ऊपर आप चले जाएंगे या फिर आपको कुछ डाउनलोड करने क्ले करेंगे मैलिशिस कंटेंट मतलब हम्फुल कंटेंट तो जो आपके साथ प्रॉड किया जाता है मैसेज़ेस के तुरू टैक्स मैसेज़ेस के तुरू इसको हम कहते हैं स्मिशिंग नेक्स्ट वी हैब सिम स्वैप स्कैम सिम स्वैप स्कैम अकर्स वेन प्रॉस्टर्स मैनेज़ तो गेट न्यू सिम कार्ट इस्षूड अगेंस् जब जो फ्रॉट फ्रॉटर होता है जो फ्रॉट परसन होता है वो क्या करता है mobile service provider से जो किसी के लिए SIM औरेडी issue हो चुकी है यही number पे क्या करता है SIM SIM issue कराता है मालो आपका number है आपका ही number क्या है दूसरे person ने fraud के थू ले लिया है विद दे हब आप न्यू SIM card they got one time password तो अगर आप कुछ भी अपना online transaction करें तो जो one time password है वो क्या होगा उस SIM पर भी जाएगा क्योंकि number same है okay and alerts जितने भी आपके bank के transactions है उसके alerts भी उस पर फ्रॉड परसन के पास भी जाएंगे required for making financial transactions through the victim's bank account तो जो भी आप अपना transactions करें वो सारी information कहां जाएगी because you both are having the same phone number same तो क्या होगा दोनों के पास same information जाएगी getting a new SIM card against a registered mobile number fraudulently is known as SIM swap scam तो यहां पर जो यह scam किया जा रहा है scam means घोटाला किसे घोटाला किया जा रहा है कि same number किसी और दूसरे person को provide किया जा रहा है जिससे क्या हो रहा है वो person उस person की पास आपका सारा account सारे alerts सारा transaction क्या होगा चला जाएगा तो इस जो यह जो scam होता है इसको बोलते है SIM swap scam right next we have credit card fraud or debit card fraud in credit card or debit card fraud the credit card or debit card details of user are stolen from his her online activities and then some payment frauds are carried out with this stolen information okay तो किसी भी activity online activity के तुछ जैसे आपने किसी fake link पे click कर दिया और या फिर आपने किसी fake website पे जाके अपने information देदी credit card की debit card की तो वहां से क्या होगा आपकी सारे की सारी information स्टील हो जाएगी ओके और आपका क्या हो जाएगा credit card or debit card hack हो जाएगा fine और उसके through क्या होगा आपकी it involves the unauthorized use of another person's credit or debit card आपके credit or debit card का unauthorized use क्या जाएगा okay for the purpose of purchases or withdrawing funds okay जिसके जिससे क्या होगा आपके credit card से purchase means समान खरीदा जाएगा या फिर आपके funds को withdraw कर दिया जाएगा तो credit card और debit card fraud क्या है आपकी credit card या debit card के information को steal करके आपके credit card का use करना या debit card का use करना purchases करने के लिए या फिर आपके funds को withdraw करने के लिए okay next we have impersonation or identity theft identity theft okay तो impersonation क्या होता है आप किसी और का क्या करना किसी और की तरह pretend करना किसी और बना लेना okay या किसी और की identity को theft मतलब identity theft means किasis और की identity it'll create करना fine मतलब किसी और परसन जैसा आप बनना ओके इंपर्सोनेशन एंड इंड इंटिटी थैप इस एक और दूसरे परसन को के लेक्टोनिक सिगनेचर को कॉपी करें या किसी दूसरे परसन की एक यूनिक इंटिफिकेशन है इसको आप पॉपी करें और इसको क्या बोलते हैं हम आइडेंटिटी थैप जब आप माल लो कोई परसन है आप कोई सेलेबरिटी है ओके आप ने उसके ही जैसा उसकी फोटोग्रेस लगा के उसके जैसा अकाउंट क्रेट कर लिया तो लोग क्या सुचेंगे इस इस तरियल प फ्राइड करें किसी और के उलेक्ट्रोनिक सिदेट्र को आप अ कॉपी कर रहे हो या पासबर्ड को किती को कॉपी कर रहे हो या किसी की ऐडान टीक हो को सांशाय हो मैसेजेज है सेंट वाया इमेल एसे मेस अपर एंड और सिमिलर एलेक्ट्रोनिक मेसेजिंग मीडिया तो स्पैमिंग क्या होती है बहुत सारे अन्चाहे कमर्शियल मैसेजिस ओके मतलब लोग अपना एड़र्टाइसमेंट देते हैं कि हमारे प्रोडेक्स बाह कर लो तो बहुत सारे जब किसी इंडिविजुल की पास इमेल साते हैं या समस आते हैं ममस आते हैं और और किसी और इलेक्ट्रोनिक मेडिया के त्रू मैसेज़े साते हैं उसको बोलते हैं तो बाइस शबाए के स्वांपस में हैदम और उसे त्रू प्रूडक्ते होज Weight works के लिएक्प्ट नित्रा रहें पर वो क्या करें समान को पर CES करें और देमें अट्रिक हिम हर इंटो डायवर्जिंग बैंक अक्काउंट और डिटेज्स और क्या गुद्स यह कोशिश करते हैं कि जो भी परसन है थैशिपेंट है वह अपनी बैंक एकाउंट की डिटेल्स या क्रेडिट काड की डिटेल्स वहां पर फिल करें तो जहां स्पैमिंग क्या है जब आपके पास बहुत सारे अंचाहे इमेल्स या मैसेज़ेस या आते हैं जो आपको पर्सुइट करने के लिए आपको मनाने कोशिश करते हैं कि आप किसी पर्टिकुलर वेब्साइट पर जाएं कुछ समान खरी दें कुछ प्रोडेक्स खरी दें ओके या फिर अपनी बैंक अकांट की इंफरमेशन फिल करें नेक्स्ट भी हैव रैंसम वेर रैंसम क्या होते हैं फिर ओती एक टाइप आफ कम्प्यूटर मालवेर यह एक टाइप का क्या है वायरस है मालवेर है ठीक है जो क्या करता है जब आपके सिस्टम में आके आपके सारी फाइल्स को इंपॉर्टिन डेटा को एंक्रिप्ट कर देता है मला वो कॉड़िट फॉ पूरे मीडिया आपका जो भी कम्मिकेशन डिवाइस है आपका डेक्स टॉप है यह लैप्टॉप है मोबाइल पॉन है उसको कम्प्लीटली क्या करेगा होश्ट इस बना लेगा अपने अपने अंडर ले लेगा आपका पूरा डेटा सारी इंफोर्मेशन इसको अंडर जी आपके डिवाइस से रैंसम वेर इनसम की छात 나서ς melt माउंट की जाते है ने जी अपने बदले में ब Kelli बाइस से आपके इंफा lucky employee कर दिया जायगा मतलब आपके डिवाइस में जिन उन्स को औरिट है इसके दिगेव डिया गया है उसके देट ब्रीच क法द रेड घ्रा जांद जया टो जहाने है इसको डेले लेना हो कि ए डे así different information is excess without authorization. तो data breach क्या है जिसमें आपकी data को steal कर लिया जाता है आपके data को access कर लिया जाता है बिना authorization के ठीक है authorization बिना authorization दिये आपके data को खाला श्रहिंसे स्ब्सक्राओर Church इस स्वेटश इस डेटा-ब्रीच विना पर्स प्रहा हो एधनेल आफ सर्वेसेज अटैक क्या वोता है यह आपके मशीन को कम्प्ली डैमेज कर देता है ताकि जो उसका यूजर है उसको एक्सेस ही ना कर पाए या आपकी मशीन को या जो नेटवर्क आप यूज करें उसको कम्प्रीटली क्या कर देगा शट्डाउन कर देगा बंद कर देगा तो यूजर कैसे होता है अगर मालो आप नेटवर्क यूज करें तो वह आपके नेटवर्क को बिल्कुल कम्प्लीटली क्या कर देंगे बहुत सारे मेल या बहुत सारा उस पर ट्रैफिक कर देंगे कि आप उसको एकसेस करी नहीं पाऊगे और और सेंडिंग इंफोर्मेशन डैट्रिगर्स ट्रिगर्स प्रेश या फिर आपके पास आपके सिस्टम पर इंफोर्मेशन सेंड की जाएगी जिस पर आप क्लिक करते क्या होगा आपका सिस्टम क्या हो जाएगा क्रेश हो जाएगा विल्कुल कंप्लीटली डैमेज हो जाएगा यू आप अपने नेटवर्क की आपने सिस्टम की सर्वेसिस को यूज नहीं कर पाऊगे क्या है जहां पर किसी भी ऑनलाइन सर्वेस को अन अभी लेवल कर दिया जाता है कैसे उसको लोगों तक पहुंचने से बंद कर दिया जाता है जाता है वहां पर इतना ज्यादा ट्रैफिक कर दिया जाता है कि वह आप उस सर्वेस को एक्सेस नहीं कर सकते हैं इस इन इपनता है। इपनाइप खेजिड मॽंचने सर्वेस का ऩर्फी कर दिशक्सेट सस्थी ऑपंसे छ धिन खक रटिया जैट सब्सय लेए सफेवींट को चेंज ग क्रते Erी वाव website and replace content on the site with their own messages intended to change the visual appearance of the website or make it dysfunctional तो यह क्या है website defacement क्या है यहां पर किसी website को attack किया जाता है ठीक है उसको पेंट्रेट में उसके क्या करते है उसके content को replace कर देते हैं okay with their own message अपने खुद के message उसके उपर publish करा देते हैं उसका पूरा visual appearance चेंज कर देते हैं website का ठीक है या फिर उसको बिल्कुल functional उसको dysfunction कर देते हैं उसका function बंद कर देते हैं okay the attacker may post indecent hostile and obscene images messages वीडियो तो attacker जो होते हैं जो website को क्या कर रहे है यह नोंने website को क्या कर लिया उसको website को hack कर लिया है वो क्या करते हैं उसके उपर indecent messages डाल सकते हैं uh tcd images डाल सकते है messages या video बिकार messages या video डाल सकते हैं ठीक है website पर website defacement का है किसी website को hack करके completely उसको अपने अंडर लेके उसका पूरे उसकी video को publish करा रहे ना fine next we have farming attack farming attack farming is a form of cyber attack that sends you to fake website that looks like the real one farming क्या होता है farming एक ऐसा attack है cyber attack है जहां पर जो user होता है उसको कहां पर भेदिया जाता है fake website पर भेदिया जाता है जो कि real लगती है fine the user will type in a legitimate web address and is redirected to a fake website that resembles the real one user क्या करता है legal address मनलब एक सही address को type करेगा लेकिन उसको कहां भेदिया जाता है उसको fake website पर भेदिया जाता है जो real जैसी होती है fine once on the fake site hackers will either attempt to gain access to the personal or the financial information जैसे याप fake website पर जाओगे hacker क्या करेंगे कोशिश करेंगे access करने की आपकी personal information को या आपकी financial information को और they will use the fake site to infect your computer या फिर वो अप जो जिस fake site पर आप गई हो okay वो उसकी help से क्या करेंगे आपके computer में attack करेंगे with the help of virus virus के थूरू malware के थूरू okay और other malicious software या दूसरे malicious software के थूरू आपके system पर attack करेंगे okay so this is farming attack okay next we have hacking an effort to attack a computer system or a private network inside a computer is known as hacking hacking क्या होता है एक effort करना किस इस चीज के लिए computer system को attack करने के लिए या फिर एक private network को kidnap करने के लिए उसको hack मतलब उसको अपने अंडा लेने के लिए जो effort किया जाता है उसको हम क्या बोलते है hakening is the process of finding some security holes in a computer system or network in order to gain access to the personal or corporate information तो hacking क्या है, hacking एक क्या है, एक कोशिस है, जिसके त्रू क्या किया जाता है, security holes, मतब security के जो loop holes होते हैं, उनको find out किया जाता है कि कैसे आप एक system को hack कर सकते हो, अपने अंडर ले सकते हो, या कैसे आप network को अपने अंडर ले सकते हो, तो in order to access the person, किसी की personal information को access करने के लिए, या किसी company organization की information को access करने के लिए, okay, this is accomplished by cracking the password, तो mostly hacking कैसे की जाती है, passwords को crack करके and the codes that grant access to the system, या codes को crack करके जिसके त्रू आप system को access कर सकते हो, fine, the hacker is the person who perform hacking, और जो person hacking करता है, या उसे क्या बोलते है, hacker कहा जाता है, तो hacking क्या है, एक कोशिस है, जिसके त्रू क्या किया जाता है, किसी system को, की information को access किया जाता है, या किसी network की information को access किया जाता है, okay, by guessing the passwords or by breaking the passwords or the codes of the system or the network, right, next we have child pornography, child is the person who is below the age of 18 years, किसको child बोलते है, जो person 18 years से छोटा होता है, okay, child pornography is defined as any visual or written representation, including images, movies or texts that depict or advocate sexual activity, including sexual molestation or exploitation of anyone under the age of 18, to child pornography क्या है, कोई भी visual या written representation जिसके अंदर image हो, या movie हो, या text हो, okay, जो किसी छोटे बच्चे को, मतलब 18 years से बिलो को क्या करे, show करे, okay, कोई भी मतलब किसी का molestation हो, या किसी का exploitation हो, वो क्या हो, online present किया जाए, तो वो किसके अंदर आता है, वो साइबर क्राइम के अंदर आता है, information technology act 2000 and Indian penal court 1860 provides protection from child pornography, तो यहाँ पे इसके लिए हमारे पास क्या है, एक्स है, जिसके थूह हम इसके against complaints की जा सकती है, according to the new information technology bill section 67 has been amended, that not only creating and transmitting obscene material in electronic form, बल्लब ना सिर्ट करना और इसको लोगों तत पहुंचाना, transmit करना crime है, but also to browse such site is an offense, बल्कि जो ऐसी sites को browse करना भी crime के अंदर आता है, तो the children should be aware of all these things, right, cyber law और IT law is referred to as the law of the internet, तो cyber law क्या है, cyber law है internet पे जो एक कानून लागू होता है, बल्लब वहां पे जो भी crimes होते हैं, जिसके लिए उसके लिए जो हमने laws बनाए हैं, उसको बोलते हैं cyber law, okay, और IT law, it is a legal system designed to deal with the internet, computing, cyberspace, okay, and related legal issues, तो cyber law क्या है, एक legal system है, जिसको design किया गया है, जिसको बनाया गया है, किस से deal करने के लिए, जो भी internet पर, या cyberspace, cyberspace क्या होता है, the virtual space created by cyberspace, means जो internet पर जितना भी communication होता है, एक network है, ओके तो उस network के अंदर communication होता है, information exchange होता है, business conduct किया जाता है, तो वो पूरा पूरा जो internet पर जो space available है, जहां पर information exchange होता है, social discussions होती है, business किया जाता है, तो इसको बोलते, cyberspace, तो cyberspace में, internet पर, जो भी cyberspace से, जो भी related legal issues होते हैं, उनको deal करने के लिए, cyber laws को create किया गया है, तो cyber law and compasses aspects of intellectual property, contract, jurisdiction, data protection laws, privacy and freedom of expression, तो cyber laws के अंदर क्या क्या आता है, बहुत कुछ आता है, intellectual property rights आते हैं, अगर किसी की intellectual property को steal किया जा रहा है, या उसके अगेंस जाके कुछ work हो रहा है, copyright infringement हो रहा है, वहाँ पर cyber laws करते हैं, contract है companies में, online companies में, वहाँ पर कुछ problem है, that will be handled by the cyber law, jurisdiction, data protection laws है, online data protection के लिए, cyber laws है, privacy and freedom of expression, privacy के लिए, और आपके freedom के लिए, so that you can easily use the online space, you can easily use the cyber space, उसके लिए cyber laws बनाए गए है, okay, the laws implement for cyber security, largely vary from country to country, and their respective jurisdiction, तो या cyber laws है, वो क्या है, वो vary करते हैं, मतलब वो अलग-अलग countries में, अलग-अलग cyber laws है, okay, और किसकी according है, वहाँ के jurisdiction के according है, ठीके, वहाँ का, जिस country का jurisdiction जैसा है, वैसे ही, मतलब cyber laws है, वो अलग-अलग country में, अलग-अलग तरीके से implement किये जाते हैं, ठीके, उनको अलग-अलग तरीके से लागू किया जाता है, okay, the punishments for the same, also vary from fine to imprisonment, based on the crime committed, okay, तो different different countries में उनकी punishments, cyber laws में जो punishments दी गई हैं, या fine दी गई हैं, वो भी क्या है, different है, वो vary करते हैं, मतलब अलग-अलग है, अलग-अलग कानून है, अलग-अलग, जो भी है, अलग-अलग countries का, अलग-अलग क्या है, cyber laws है, अलग-अलग उसमें fines है, अलग-अलग उसमें सजाए दी जाती है, imprisonment क्या होता है, सजा देना, okay, it is very important for citizens to know the cyber laws of their respective countries, to make sure they are well aware of all information regarding cyber security, तो आपको क्या करना होता है, citizens को क्या knowledge होने चाहिए, उनको अपनी countries के cyber laws पता होने चाहिए, और अगर आप उसके against cyber laws के तो उसके लिए आपको क्या penalty देनी पड़ सकती है, तो यह सब पता होना चाहिए, fine, the first cyber law to ever exist was computer fraud and abuse act in 1986, जो सबसे पहला cyber law आया था, वो क्या था, computer fraud or abuse act था, जो 1986 में आया था, that prohibited unauthorized access to computers, जो क्या करता था, unauthorized, computers को unauthorized access करना, मतलब बिना permission के किसी computer को access करना, and illegal use of digital information, or digital information का illegal use करना, उसके लिए बनाया गया था, मतलब अगर आप किसी computer को बिना permission के access करे हो, या फिर digital information को मालो, बहुत crucial information से, countries की, बहुत crucial information से, अगर आप उसको, क्या करे हो, उसको illegally आप use करे हो, तो वो किसके अंडर आता है, computer fraud and abuse act, जो सबसे पहला act बनाए था, 1986 में, now we have importance of cyber laws, cyber laws के क्या importance है, it covers all transaction over internet, तो internet पे जितने, जो भी transaction होता है, वो cyber law के अंडर आता है, it keeps eye on all activities over internet, internet पे जो कुछ भी हो रहा है, उसको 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 उपरी पूरी अपना, पूरा उसको देखता है, whatever is going on, जो भी activity होती है internet पर, वो cyber laws उसको पूरा जज़ करता है, it touches every action and every reaction in cyber space, तो जो भी action, reaction, whatever is going on, is under the eye of cyber laws, okay, how to file a cyber crime complaint online in India, अगर आपको cyber crime complaint करनी हैं इंडिया में, तो आप कैसे करोगे online, okay, a cyber crime complaint can be filed using national crime reporting portal of India, तो आप national crime reporting portal पर जाओगे, ठीक है, और उसकी website का link यहां पर दिया हुआ है, आपको sttpscybercrime.gov.in, okay, so in order to file the cyber crime complaint, you can go to that particular website, fine, cyber crime help line number, अगर आपको call करना है, तो cyber crime का help line number भी है, cyber crime help line number is 155260, okay, okay, now we have national cyber crime reporting portal of India, this portal is an initiative of the government of India, to facilitate victims complaints, to report cyber crime complaints online, okay, तो यह हमारा एक पॉर्टल है, मतलब पॉर्टल क्या होते है, वेस्टाइट है, जो इंडिया की गवर्मेंट ने क्या की आपको प्रवाइट किया है, ठीक है, जिसके थूरू आप क्या कर सकते हो, cyber crimes complaint, file कर सकते हो, fine, this portal, kattles for all types of cyber crime, तो यहाँ पे इस पॉर्टल में आप किसी भी तरह की cyber crime की complaint send कर सकते हो, online complaint आप file करा सकते हो, ठीक है, complaints including, okay, cyber crime complaints including complaints pertaining to किस किस तरह की online child pornography, अगर child pornography अगेश्ट आप करवा सकते हो, complaint child sexual abuse material, sexually explicit content, and other cyber crimes such as mobile crimes, online and social media crimes, online financial frauds, ransomware, hacking, cryptocurrency, okay, cryptocurrency से related time है, okay, and online cyber trafficking, तो किसी भी तरह की का cyber crime है, okay, आप उसके against, अपनी complaint फाइल करा सकते हो, by the portal of national cyber crime, okay, now we have Information Technology Act 2000, और we can say IT Act 2000, okay, तो यह क्या है, the Information Technology Act 2000, also known as, ITA 2000, और IT Act, is an act of the Indian Parliament, notified on 17th October 2000, तो यह जो यह जो आईटी एक्ट है, ठीके, वो पार्लियमेंट में कब नौ्टिफाई किया गया था, 17th October 2000 में, इस प्राइमली लो इन इंडिया, डिलिंग विज साइबर क्राइम एंड इलेक्रोनिक कॉमर्स, तो यह जो हमने, यह जो Information Technology Act है, वो किसले बनाया किया है, यह डील करता है, Cybercrime से, एंड इलेक्रोनिक कॉमर्स से, इलेक्रोनिक कॉमर्स मेंज, जो भी ओनलाइन ट्रांजेक्शन हो रहे है, जो भी विजनिस किया जा रहा है, ओनलाइन, उस से, ठीक है, लेक्रोनिक कॉमर्स, फाइन, इट कंसेट्स ऑफ 94 सेक्शन, इस एक्ट के अंदर 94 सेक्शन है, डेटा डिवाइड इंटू 13 चैप्टर्स एंद 4 स्केडियूज, जो की 13 चैप्टर्स और 4 स्केडियूज में डिवाइड किये गए हैं, पाइन, परसंस ऑफ अफ अदर नेशनल्टी चैप्टर्स ऑफ अदर लौ इप्टर्स और लोकेटेट इन इंडियूज जो अदर दूसी कंट्री के लोग हैं, वो भी इस के अंदर आएंगे, उनको भी इस लौ के अंदर आते हैं, अगर वो क्राइम जो कर रहे हैं, वो कहां वो किस पर करें, ऐसे नेटवर्क से जो इंडिया के अंदर प्रेजनल्ट हैं, जो इंडिया के अंदर लोकेटेटेटेट इंडिया के अंदर है, पाइन, ओके ओके इस लौ इस लौ जो कुछ लॉग आते हैं यहां पर हम एक्स्प्लेइन करेंगे, इंडिया एंड प्रोविजन्स फोर लीगल एक्षिन एंड पनिश्मेंट है इन नश्यल इन दे ब्लोग इवन टेबल राइट के अंदर कुछ सेक्षिन से यहां पर उसका डिस्कुशन हम लोग करेंगे ठीक है नौ दे सेक्षिन इस सेवन एक राइट पब्लिशिंग इमेज अगर आप इस तरह की इमेज को पब्लिश करते हो ठीक है यह आपका तो पैनल्टी क्या होगी इंप्रीजनमेंट अप टू सेवन एंड और फाइन अप टू टेनलेक रूपीस या तो इम्प्रीजन या तो आपको कैद होगी साथ साल की या फिर आपको टैनलेक्स रूपीस उसका फाइन देना होगा, fine, then we have 67 b publishing child porn और predating child online, okay, तो child porn publish करना या फिर children को online फसाना, ठीक है, फसाके उनसे कुछ गलत काम करवाना, ठीक है, इस offense की penalty क्या है, imprisonment up to 5 years and और fine up to 10 lakh on first conviction मतलब 5 years की आपको imprisonment होगी और या फिर आपको 10 lakh rupees का fine देना पड़ेगा first time अगर आपनी crime किया है first time okay imprisonment up to 7 years and or fine up to 10 lakh on second conviction और अगर आपने वही crime second time repeat किया है तो आपको 7 years की imprisonment होगी कैद होगी और या फिर आपको 10 lakhs to 30 का fine fill करना होगा okay section 67 c failure to maintain records by intermediaries intermediary shall preserve and retain records for durations as prescribed by central government okay तो यहां पर अगर government government के crucial documents है जो उन्होंने क्या दिया है online documents है जो उन्होंने किसी company को क्या maintain करने के लिए दिये हैं तो अगर वहां पर वह फेल हो जाती है failure to maintain records by intermediaries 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 कौन होते हैं mediators agents तो कुछ ऐसी companies हैं या organizations हैं जिनको बहुत ही crucial information online preserve करने का या maintain करने का जो वर्क दिया गया है अगर वह उसमें फेल हो जाते हैं तो उसके लिए क्या है punishment क्या है penalty imprisonment up to three years या तो तीन साल की imprisonment okay या फिर टूलेक्स का fine now we have section 68 okay इसमें offense क्याता है failure or refusal to comply with the orders जो IT8 के अंदर laws दिये गए है orders दिये गए हैं अगर कोई भी उनको क्या करता है उनको लागू नहीं करता है उनका पालन कंप्लाइब मीन्स पालन करना उनका पालन नहीं करता है तो इस इस case में क्या होगा imprisonment up to seven years साथ साल की या तो कैट या फिर possible fine जो भी possible fine हो सकता है वो ठीक है now we have section 69 failure refusal to decrypt data अब यहां पर आगा किसी ने किसी organization का crucial या बहुत important data क्या कर दिया है encrypt कर दिया encrypt मतलब उसको coded form में convert कर दिया है okay अब क्या करता है उसको refuse कर देता है decrypt करने के लिए original data में convert करने के लिए उसको refuse कर देता है तो इस case में क्या है यह एक crime है कि आप किसी का data steal करके उसको decrypt उसको sorry encrypt करें encrypt मतलब उसको coded form में convert कर रहे हो और अगर आप उसको decrypt नहीं करते हो तो यह this is also a crime this is this is an offense okay तो इसके लिए penalty क्या है imprisonment up to three years three years imprisonment or fine up to one leg या फिर one leg का fine fine now section 17 securing access or attempting to secure access to a protective system अगर आप किसी protective system को क्या करते हो एक्सेस कर लेते हो मतलब किसी कोई important system device है आप उसमें बहुत important data उसको क्या करते हो एक्सेस कर लेते हो अपने अंडा ले लेते हो या फिर उसको एक्सेस करने की कोशिश करते हो ओके तो इसके लिए क्या है पैनल्टी इंप्रीजिनमेंट अप्टू 10 यह की इंप्रीजिनमेंट है या फिर fine है okay now we have now we have section 71 whoever makes any misrepresentation to or suppresses any material fact from the controller or the certifying authority for obtaining any license or electronic signature certificate अगर आप क्या करते हो आप false information देते हो ठीक है आपने दोक्यूमेंट का misrepresentation करते हो इन और तो एक्सेस दा इन और तो एक्सेस अनी लैसेंस आपको लेने के लिए online license लेने के लिए जो भी information provide कर रहे हो वो रॉंग है ठीक है या फिर आप electronic signature certificate लेने के लिए जो भी information provide कर रहे हो controller को वो क्या है wrong है ठीक है तो इस case में यह क्या है if you are getting the license अगर आप license ले रहे हो on the basis of wrong information तो वो क्या है crime है तो इसके लिए penalty क्या है imprisonment up to three years or fine up to one leg या तो imprisonment सर्जा होगी आपको कैद होगी three years की या फिर बन लेक का जुर्माना ओके नाओ वी हैव आई-टी-एक 2000 amendments जो आई-टी-एक में amendments किये गये थे changes किये गये थे वो क्या है ओके a major amendment was made to आई-टी-एक in 2008 2008 में IT information technology act में कुछ changes किये गए थे इट इंट्रोड्यूस सेक्शन 66A इसके अंदर 66A सेक्शन को इंट्रोड्यूस किया गया मतलब इसमें डाला गया विच विच पीनलाइस्ट सेंडिंग ओफ offensive messages ओके जहां पर सजा दी जाएगी किस चीज के लिए अगर आप क्या करते हो किसी को offensive messages भेज रहे हो उल्टे सीधे useless dirty messages आप अगर किसी को भेज रहे हो तो इसके लिए क्या है आपको आपको सजा दी जाएगी पीनलाइस का मिनिंग क्या होता है subject to a penalty और punishment या तो आपको penalty देनी पड़ेगी या फिर आपको punishment दी जाएगी ओके इट ऑसो इंटर्डूस सेक्शन 69 विच के अथॉरिटी इस पार ऑफ इंटरसेप्शन और तो या अथ किया गया जिससे क्या होता है अथ वह किसी भी एटा को या चीज और किसी भी देटा को आप कर सकते हो मतलब जो इंटरनेट पर डेटा ट्रेवल करता ह। schizophrenia विखिए कडूड़ में मतलु हो तो आप कद गैत सक्षाइज को विखवा कि future सकते हो कि क्या चीज हो रही है तो यहां पर पैनल्टी को एड किया गया चाहिल्ट पॉर्नोग्राफी के लिए इंटरनेट पे जो इंटरनेट की तुरू जो टैरर फिला जाता है उसके लिए इंटरनेट पे पॉर्न मैटीरल अवेलेवल होता है उसके लिए फाइन देक्ट वस पास्ट इन डिसांबर टूथाज़न एड एंड केम इंटू फोर्स इन ऑक्टूबर टूथाज़न नाइट तो यह एक्ट डिसांबर टूथाज़न एट में पास्किया गया था और यह इं तो डिस्क्राइब ओल टाइपस ऑफ ओल्ड एंट ऑफ लाइफ और डिसकारड़ इलेक्टिकल एंड लेक्ट्रोनिक एक्विपमेंट्स तो यहां पर देखो इलेक्ट्रोनिक वेश्ट है आपका पुराना या फिर डिसकारड़ मतलब खराब हो चुका या फिर जिसकी आपका इलेक्ट्रोनिक समान की तो यहां पर देख़ो नुट्रोनी ट्वर्स यह उड सु और सुंछ आिश्राइग संद होना तो पर सब्सक्राइब आपका fan motor generator transformer right and electronic electronic devices कौन से होते हैं electronic device regulate the flow of electrons in different operations तो यहां पर electronic जो devices होता है आप मैं को बहुत दीप में नहीं जाओंगी इस्तना बता जाती हूं वह होता है वह इलेक्ट्रों के फ्लो को अपरेट करते हैं तो इसके अंदर हमारा आजाता है कंप्यूटर्स मोबाइल फॉन्स रिमोर्स कैमरा एक्ट तो ऐसा एलेक्टिकल या इलेक्ट्रोनिक एक्विप्मेंट जो है अच्छ आपाव्ज कोड्स होटी जो आपके लिए यूजलेस है ऑक अपने आपके सुछ्ट एस्ट विडिक होने वाले समान क्म्टिकेशन एक्वीब्मेंट के लिए जो आप मोबाइल फोन्स यूज़ करते हो आपके फोन्स यूज़ होते हैं एन तरफिंडमेंट चुमाइट लो यूज़ दिविजेन के लिकेशन एक्वाइट टीवींटस तू यह जो आपके डिसकार्डेट लाइट निम्स Texture पज़्राइब करते हैं लेजर प्रकष्पर्जरल एक्विपमेंट केंट इन्स्टेमेंट वह तरह रिपाइब होता रटीटर से चलते हैं जो रटीटरी सिटी से चार्ज होते हैं वह उनका वेस्ट उनका वेस्ट मेटीरियल कौन सा होता है electronic waste या हम उसको बोलेंगे e-waste, charges हो गए ओके ये भी क्या electronic waste e-waste contain बहुत valuable and hazardous materials that require special handling and recycling methods तो ये जो e-waste होता है ठीके उसके इंदर क्या होता है valuable चीजे भी होती है और बहुत ही क्या होता है hazardous means जो नुक्सान करती है ऐसा material भी होता है तो उसकी जो e-waste होता है उसकी एक special handling चाहिए होती है जो अच्छे तरीके से handle किया जाए और उसकी जो recycling method है वो बहुत ही proper तरीके से recycling किया जाना चाहिए e-waste को some of the common e-waste items are यहाँ पर कुछ example दिये हुआ e-waste items का computers, mobile phones, laptops, hard drives, fans, microwaves, printer, television, sets, washing machines and refrigerators, okay तो यह बहुत सारे electrical and electronic device बहुत सारे होते है तो जब वो useless हो जाते है old हो जाते है, discarded हो जाते है तो वो क्या बन जाते है electronic waste बन जाते हैं, okay now we have e-waste hazards, मतलब e-waste के क्या नुक्सान होते हैं, okay all electronic waste is made is made up of deadly chemicals such as lead cadmium, beryllium, mercury okay, so जो electronic waste होता है, वो कुछ बहुत ही deadly chemicals से बनता है ठीक है, जिसमें lead है cadmium है, beryllium है, आपका mercury है okay, disposing of gadgets and devices improperly increases the chances of these dangerous chemicals contaminating the soil, polluting the air and leaching into water bodies तो यह क्या कह रहा है कि अगर आपने in gadgets को यह devices को अच्छे धंग से क्या किया recycle नहीं किया ठीक है, इनका disposal, disposal मतलब उनको आपने dispose करना उनको एक तरीके से discard मतलब जैसे dispose करता है recycle करता है, या कहीं पर हम उसको fact देते हैं, ठीक है या disposal कर देते हैं तो यहाँ पर आपने improper तरीके से किया है, तो क्या होगा इसकी जो dangerous chemicals है वो क्या करेंगे, soil को contaminate कर देंगे means soil को प्रदूशित कर देंगे, right polluting the air, air pollution create करेंगे, okay and leaching into water bodies leaching क्या होता है, leak हो जाना drain away, ठीक है, तो water bodies के अंदर वो drain हो जाएंगे right, तो इनको बहुत ही proper तरीके से dispose करना चाहिए, e-waste को, okay when e-waste is deposited in a landfill it tends to leach when water passes through it, sometimes क्या करते हैं हम लोग landfill means क्या होता है गड़े खोद के वहाँ पर e-waste को क्या कर देते हैं, वहाँ पर दबा देते हैं okay, तो अगर आपने क्या किया, e-waste को landfill के अंदर गड़ों के अंदर खोद के दबा दिया it tends to leach, तो वहाँ से क्या हो सकता है उसके जो chemicals है, वह लीच हो सकता है leach मतलब वह लीक हो सकते है when water passes through it, जब जब उसके अंदर से पानी, जो internal water होता है जमीन के नीचे का पानी होता है अगर वह उसके अंदर से पास होगा तो वह पानी क्या होगा, polluted हो जाएगा picking up traces, trace elements और जमीन के अंदर जो water होता है वह उसके अंदर से पास होगा तो उसकी chemicals को अपने साथ ले लेगा उसके जो elements है उसकी traces अपने साथ ले लेगा तो water polluted हो जाएगा, right the contaminated landfill water then reaches natural groundwater और जो contaminated, polluted landfill water वो कहाँ पहुंचेगा, natural groundwater के अंदर mix हो जाएगा with increased toxic levels and can be very harmful if it enters any drinking water source और वो जो groundwater है, अगर वो drinking water source में mix हो जाता है क्योंकि most of the drinking water source क्या होता है जैसे wells होते हैं, वहां से लेते हैं, tube wells होते हैं जो underground water होता है, अगर वो उसमें जाके mix हो जाता है और वो drinking water source है हमारा, तो क्या होगा, यह जो इतने ज़्यादा poisonous chemicals है, वो क्या होगे, drinking water में mix हो जाएगे, तो इस चीज़ का भी दिहार रखना है when open air burning and acid bath are used to recover valuable materials from e waste हम क्या करते हैं, जो एक valuable चीज़े होते हैं, उनको निकालने के लिए क्या करते हैं या तो उनको खुले में burn करते हैं, open air burning, या फिर acids का use करते हैं जिससे की उसका valuable material अलग होता है, तो इस condition में क्या होता है, it releases toxic materials leaching into the environment, तो वो ऐसा toxic material produce करता है, जो क्या होता है? वो environment में air में mix हो जाता है, which can lead to irreversible health effects, जिससे क्या होगा? ऐसे health effects होंगे जो irreversible हैं, जिनको हम change नहीं कर सकते, और कौन से चीज हो सकती है, इस air pollution से क्या क्या हो सकता है, including cancers, cancer हो सकता है, neurological damage, neurological क्या होता है? nerves का damage, nervous system का damage, diminished IQ, और यह जो हमारा IQ level होता है, उसको भी क्या करता है? क्या कम कर देता है, fine, तो यहां पर क्या e-waste के यह नुकसान है कि हम अगर उसको सही तरीके से recycle नहीं करते हैं, सही तरीके से उसको dispose नहीं करते हैं, तो क्या-क्या problem create हो सकती है, now we have e-waste management, e-waste को कैसे manage किया जा सकता है? here are some eco-friendly waste disposal techniques that you can use to dispose of electronic waste locally, okay, तो यहां पर कुछ eco-friendly techniques बताए जारे हैं, जिसकी help से आप क्या कर सकते हो, electronic waste को dispose कर सकते हो, fine, so first we have, give your electronic waste to a certified e-waste recycler, आपने electronic waste को certified e-waste recycler को दो, okay, you need to find an e-waste recycler who is officially certified by the Basel Action Network, right, BAN is a non-profit organization of recycling companies which are dedicated to recycling e-waste in a safe and responsible way, okay, तो आपको जो अपना e-waste है, वो क्या करना है, certified company को देनी है, जैसे यहां पर example दिया है, BAN, Basel Action Network, जो क्या है, एक non-profit organization है, okay, जो क्या करती है, electronic waste को, safely or responsibly क्या करती है, उसको dispose करती है, right, when instead of throwing your electronic waste, अगर आप फैंक दोगी, तो क्या होगा, जो लोग होते है, जो कूड़ा उठाते है, जो क्या क्या करेंगे, इसको कहीं पर भी open air burn कर देंगे, to get the valuable things from them, तो इससे बेटर है कि आप electronic waste को एक certified organization को दो, जो जो इसको एक safe way में क्या करे, right, precaution to take before donating or recycling your electronics, okay, आपको अपने electronic waste को donate करने या recycle करने से पहले, क्या क्या precautions लेने चाहिए, upgrade your computer in state of simply replacing it, अगर आपका computer upgrade हो सकता है, तो आप क्या करो, उसको upgrade करो, उसको replace करने की बज़ाए, उसको upgrade करो, मतलब उसके अंदर आप क्या करो, Windows change करा लो या उसके जो parts है, वो change करा लो, नया लेने की बज़ाए, आप क्या कर सकते हो, अपने और computer को आप upgrade करा सकते हो, okay, format all your personal information from your products before discarding it, अगर आप अपने, अपने किसी भी device को क्या कर रहे हो, okay, उसे donate कर रहे हो, तो आपको क्या करना चाहिए, उसको सबसे पहले format कर देना चाहिए, जिससे आपकी जितनी भी personal information हो, वो सारी के सारी delete हो जाए, ऐसा ना हो कि आप अपना device दो और आपकी personal information लीक हो जाए, right, take out the batteries from your gadgets before getting rid of them, और जब भी आप अपने device को donate करें हैं, recycle करें तो उसमें से batteries निकाल लो, okay, तो यहाँ पी कुछ precautions है, जो आपको लेने हैं before donating or recycling your electronics, next we have sell off your outdated technology, अपनी जो outdated technology है, आप उसको sell off भी कर सकते हैं, उसे बेच भी सकते हैं, instead of discarding it, आप उसको discard करने के बजाए किसी को sell off कर सकते हैं, okay, as the old thing goes, one man's junk is another man's treasure, तो यह क्या कह रहा है कि जो एक आदमी का junk है, जो एक आदमी के लिए कबाड़ा है, वो दूसरे आदमी के लिए जाना हो सकता है, right, तो this can be applied to helping you get rid of your old electronics, तो आप इस old thing को apply कर सकते हो, अपने पुराने electronics से, सिर्फ get rid means उसे पीछा चुडाने के लिए, ठीक है, you can tap into online sites like craigslist, ebay और ebay resort to having a garage sale, as this will help you to get rid of your outdated electronics as well as earning some money, तो आप क्या का सकते हो, online जाके, online बहुत सारी sites like ebay है, craigslist है, जिनके तुरू आप अपने electronics को अपने पुराने electronics समान को बेच सकते हो, sell off कर सकते हो, और पैसे भी कमा सकते हो, fine, now next, donating your outdated technology, आप अपने जो आपकी outdated devices हैं, उनको donate भी कर सकते हो, okay, old gadgets that you no longer need can be donated as they may be useful to others, okay, आप अपने old gadgets तकर आपने new ले लिये हैं, तो आप उनको donate कर सकते हो, वो किसी और के लिए काम आ सकते हैं, okay, your old computers may be useful to either an NGO or students, आपके old computers हैं, वो किसी NGO की काम आ सकते हैं, students की काम आ सकते हैं, okay, you should ask yourself these two questions before disposing of your old electronics, आप अपने electronics को dispose of करने से पहले, दो questions पर ध्यान दे, दो चीजों पर ध्यान दे, is the electronic item working, क्या वो electronic item काम कर रहा है, does the computer have any of your personal information, और donate करने से पहले या dispose of करने से पहले हमेशा ध्यान रखे, कि जो आपकी personal information उसके अंदर नहीं होनी चाहिए, okay, a lot of organizations and businesses offer electronic donation programs which you can choose from, बहुत सारी ऐसी organizations हैं, बहुत सारी ऐसे business हैं, जो क्या करते हैं, electronic donation programs को organize करते हैं, जहां पे आप अपने electronic समान को donate कर सकते हैं, fine, visit civic institutions, inquire amongst your government, universities and schools for any recycling program, they run as lot of organizations have started assigning a certain day and place for environmentally conscious citizens to come and drop off their e-waste, okay, तो ऐसे कुछ institutions हैं, जो programs organize करते हैं, कि आप एक particular day पे आके, okay, अपने electronic समान को drop off कर सकते हैं, वहां पे आप दे सकते हैं, okay, तो आपको क्या करना है, अपने university schools या जो government organize करते हैं, वहां पे आपको इसका ध्यार रखना है कि ऐसे कौन से organizations हैं, जो इस तरीकी की programs organize करते हैं, जहां पे citizens जाके, अपने electronic waste को drop off, मतलब वहां पे दे सकते हैं, fine, no, give back to your electronic companies and drop off point, okay, a lot of electronic companies tend to have an exchange policy whereby they take back your old gadgets when you buy a little versus, okay, sometimes offering your discount on your new purchases, तो यो क्या करा है, give back to your electronic companies and drop off points, okay, तो बहुत सारी electronic companies ऐसी हैं, जो क्या करते हैं, आपके old gadgets को लेकर, आपको new version प्रोवाइड करती हैं, और new versions अगर आप ले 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 लेंगे और आपको उसका new version प्रोवाइड करेंगे, और old gadgets की, के basis पे आपको discount भी मिलता है, आपके purchase पर, okay, जैसे आप phone बाय करने गए, तो कुछ कुछ companies प्रोवाइड करते हैं, आप अपना पुराना phone ले जाओ, तो जो उस phone का amount होता है, वो कट हो जाता है, new phone के amount में से, तो यहाँ पे आपने पुराने device को क्या कर सकते हो, आप इस तरीके से dispose off कर सकते हो, right, आप few recycling companies have set up electronic drop-off initiatives along with drop-off points for products such as cell phones and tablets, after which they are recycled, तो बहुत सारी companies हैं, जिन्होंने अपने क्या किया हैं, set ups बनाए हैं, जहां पे आप अपने electronic devices को छोड़ सकते हैं, और यह companies क्या क्या करते हैं, phone, tablets, effecta, जिनको यह companies क्या करते हैं, recycle करते हैं, okay, you can ask your local electronic shops regarding any information about drop-off location, तो आप अपने आजपास की जो electronic shops होते हैं, लोकेशन पे आप अपने electronic समान को छोड़ सकते हैं, drop कर सकते हैं, fine, okay, next we have safeguard both the environment and your sensitive information, तो आपको environment को भी safe रखना है और अपनी sensitive information को भी, okay, electronics are an important part of our lives today, but the flip side is the e-waste that comes along with it, तो यह क्या करा हैं कि electronic device हमरी life का बहुत important part है, लेकिन इसकी flip side, flip side मतलब इसका another aspect क्या है, इसकी reverse side क्या है, कि यह अपने साथ e-waste भी लाता है, so make sure to format your electronic devices before disposing of, तो अपने electronic device को dispose of करने से पहले हमेशा ध्यान रखना चाहिए, कि उसमें आपकी कोई sensitive information नहीं हो, वो format okay, before disposing of them in a proper manner as the consequences of not doing so can be painful okay, तो जो इसको एक proper तरीके से dispose of करना चाहिए, otherwise consequences बहुत painful होते है, environment pollution होता है, air pollution होता है, जो हमारे health के लिए बहुत जादा danger है, awareness about health concerns related to the uses of technology, तो लोगों के अंदर एक awareness होने चाहिए, अपनी help को लेकर कि अगर वो technology use कर रहे हैं, तो उनको क्या-क्या उनके उपर प्रभाब पढ़ते हैं, fine, technology has become an integral aspect of people's life and will continue to do so in future, technology क्या बन चुके है, हमारी life का एक integral part बन चुके है, कभी अंग बन चुकी है, और future में भी ऐसा continue रहेगा, if technology did not exist today, human would not have smartphones, laptops, iPads और social media platforms, अगर technology नहीं होती, तो ना तो हमारे पार smartphones होते ना, laptops होते, iPads, social media, कुछ नहीं होता, right, these electronic gadgets have all been developed over time, to improve and facilitate people's life, तो यह जो electronic gadgets over the time developed हो है, उन्होंने क्या किया है, हमारी life को बहुत सारी facilities प्रवाइट किया है, हमारी life को improve किया है, technology के बहुत सारे benefits भी है, we can use our digital devices to improve our diet, track our fitness efforts, हम digital devices को use करते हैं, अपने diet को improve करने के लिए, अपने fitness efforts को track करने के लिए, okay, technological advancements have improved our healthcare system, technological advancement की वज़े से हमारे healthcare system में बहुत improvement आया है, technology gives a boost to our confidence, technology की वज़े से हम बहुत सारे area से जहां पर हमारा confidence label बहुत boost हुआ है, बहुत increase हुआ है, okay, educational activities can be designed, technology की वज़े से आप क्या कर सकते हो, अपनी educational activities को design कर सकते हो, जैसे छोटे बच्चे हैं, उनको क्या होता है, बहुत कर सकते हैं, बहुत कर सकते हैं, बहुत कर सकते हैं, बहुत जल्दी से समझ में आता है, instead of if you are writing on the board or something else, तो यहां पर technology की help से हम क्या कर सकते हैं, बच्चों को एक live environment में भी पढ़ा सकते हैं, online shopping is available, आप online shopping कर सकते हो घर बैथे, और जाफ सकते हैं, it is possible to get in touch with people overseas and to chat with them, बहुत कर बात कर सकते हैं, जाफ जाएं भी तर जाफ कर सकते हो, It is possible to search any information anytime, अगर आपको कई भी information चाही है, तो आप किसी भी time उसको सरच कर सकते हैं, बहुत सारे फाइदे हैं technology के but like everything there are undeniable effects of technology on our health बहुत सारे फाइदे हैं लेकिन कुछ undeniable जिनको मना नहीं किया जासता है ऐसे कुछ effects भी पड़ते हैं technology के हमारी health पर अगर हम बहुत ज्यादा use करते हैं technology का right okay now here we have negative effects of technology on people's health अगर आप बहुत ज्यादा use करते हो laptops, ipads, mobile phones आप बहुत ज्यादा use करें technology का तो इसका जो negative effect होता है वो क्या होता है लोगों की health पर neck strain, strain आजाता है neck में reason problem I said बच्चों जो बच्चे बहुत ज्यादा mobile phones या यूज करते हैं इनकी क्या होती है आथी कमजोर हो जाती है sleeping disorder, नीद नहीं आती है उनको एक anxiety सी रहती है stress level increase होता है loss of attention इनका attention जो होती है level concentration नहीं बन पाता है internet addiction internet की बहुत ज्यादा addiction हो जाती है emotional instability emotional वो stable नहीं रहते हैं क्योंकि family time वो spend नहीं करते हैं most of the times क्या रहते है online रहते हैं virtual world में रहते हैं तो यहां पर इमोशनी क्या रहो जाते है instable हो जाते feeling memory loss of memory होता है अगर बहुत ज्यादा technology का यूज करोगे अगर आप किसी पोस्चर में बैठ के घंटो घंटो गंटो गेम्स के खेल रहे हो वीडियो देख रहे हो मुवी देख रहे हो तो क्या होगा उससे आपके muscles and joint pain भी हो की भी problem होती है तो बहुत साए negative effects होते है technology का अगर आप क्या करते हो बहुत ज्यादा यूज करते हो के now we have tips for using technology in a healthy way आप technology को एक healthy तरीके से भी यूज कर सकते हो ठीक है तो यह उसके लिए कुछ tips है some tips for ensuring healthy screen time includes review unnecessary apps from your phone to prevent you from constantly checking them for updates अपने phone में से बहुत सारे अगर unnecessary apps आपने इंस्टॉल कर रखें तो उनको हटा दो जिससे कि क्या होते है apps अगर आपने बहुत सारे डाले हुए तो क्या होगा तो उनके updates आते रहेंगे उनके notifications आते रहेंगे तो आप बार बार चेक करोगे तो क्या होगा इसलिए आप क्या करो useless apps को हटा दो जिससे कि बहुत सारे apps नहीं होंगे उनके notifications नहीं आएंगे आप बार बार उनको चेक नहीं करोगे right set screen time limits and stick to them आप अपना time set करो कि इतने time तक मुझे यह यूज करना है device इतने time तक मुझे screen इसकी use करने है okay और उसी time limit तक आपको stick रहना है okay आप वही फोलो अपना schedule फोलो करो log off and take regular breaks ठीक है अपने device को कुछ time के लोग उफ करो और बीच-बीच में breaks लेते रहो right अगर आप office work करें even then you have to do this right review and maximize your privacy settings on social media अगर आप social media बहुत ज्यादा यूज करते तो वहाँ पर अपनी privacy को क्या करना चाहिए बढ़ाना चाहिए privacy setting को यह नहीं कि आपने सब कुछ public कर दिया so everybody is able to see what is going on in your life right be selective about what you want to post and who you want to see it और आप किसको यह दिखाना चाहते हो sometimes क्या होता है कुछ लोग कैसे भी post डाल देते हैं तो क्या होता है बहुत ज़्यादा उन लोगों के लिए harmful भी हो जाते हैं fine keep mealtimes gadget free अगर आप खाना खा रहे हैं कुछ भी आपका brunch time है आपका lunch time है आपका डिनर है तो उसको हमेशा gadget free रखो okay keep electronic device out of your bedroom avoid using digital device for at least an hour before going to bed okay अपने electronic devices को phones को अपने bedroom के बहां रखना चाहिए और अगर आप सुने जा रहे हो तो उससे at least one hour पहले आपको क्या कर देना है अपने devices को use करना बंद कर देना है use the internet to stay connected but prioritize real world relationship over virtual ones तो यह क्या कह रहा है कि आप internet से एक दूसरे से connected हो लेकिन हमेशा priority किसको देनी है जो आपके real world में जो आपके relationships है आपके parents है friends है उनको आपको ज्यादा priority देनी है instead of virtual friends and virtual environment fine okay if you are parent or caregiver many of the same principle apply अगर आप parent है या आप caretaker है बच्चों को आप समालते हैं तो आपको यही कुछ जो रूस है वो अपने बच्चों पर भी apply करने चाहिए set limits on screen time and restrict it before bed time and during meal time आपको screen time पे limits बच्चों को कहना चाहिए कि आप इतने से इतने time ही mobile phone यूज कर सकते हो या आप iPads या laptop यूज कर सकते हो okay and beds पे जाने से पहले या बच्चे जब खाना खाते हैं तो क्या उनको गैजेट का use करना allow नहीं होना चाहिए fine and create in-person interaction over online interaction बच्चों के साथ ज्यादा से ज्यादा इंट्रेक्शन करें जिससे की वो online interaction कम कर सके बच्चों की life में आप जितना उनसे mix-up होंगे उतना ही वो virtual word से बहार रहेंगे fine and create children to have technology free play time बच्चों को ऐसे play time में उनको इंडल्ज करें जो क्या हो guys for you like उनको पार्क ले जाएं वहां वो खेलें okay उनके साथ कुछ games play करें जिससे की वो जो technology है जो gadgets है उनसे थोड़ा दूर रहें okay make sure you have aware of what program games and app they are spending time on और हमेशा ध्यान रखें कि जो आपके बच्चे internet का यूज करें तो कौन से programs देख रहे हैं क्या games खेल रहे हैं कौन से apps यूज कर रहे हैं fine explore technology together with your children अगर आपको कुछ भी search करना है कोई भी technology explore करने हैं तो अपने बच्चों के साथ बैट के explore करें fine use a use a parental control app as well as maximize their exposure to online sorry minimize their exposure to online content okay जहां पर जुरत हो parental control app कर यूज करें जिससे आप control कर सके और क्या करना चाहिए अपने बच्चों को जो online exposure है उसको minimize करना चाहिए उसको कम कर देना चाहिए fine okay तो overall summary हमारी क्या है technology is an integral aspect of modern life technology यह क्या है एक अभिन अंग है जिसको हम नहीं जिसके बिना हम नहीं रह सकते and there are both positive and negative effects of technology use on human health तो यहां पे technology का बहुत positive effect भी हमें मिलता है और negative effect भी मिलता है taking sensible steps such as setting limits on screen time तो कुछ sensible steps लेने की वजह से like limit time sorry screen time एक limited time तक यूज करना ensuring correct posture एक correct posture में रहना जब आप लैप्टॉप यूज करें आपको क्या करना इरेक्ट पोजिशन में रहना यह नहीं कि आप जुक के काम करें तो क्या होगा इससे आपकी backbone पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है taking regular breaks time to time क्या करना है आपको अपने gadget से laptop से ipad से breaks लेना चाहिए and keeping active और अपने आपको active कर रखना चाहिए can help minimize the impacts of technology on health तो अगर इससे क्या होगा जो negative impact है technology का वो आपकी help पे कम से कम पड़ेगा okay okay everyone if you like my video please like it share it and subscribe my channel thank you